हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम दोस्तों सीखेंगे कि किस तरीके से अपना बिजनेस का किताब आपको बनाना है। पूरा दोस्तों ए टू जेड प्रोसेस मैं बताने वाला हूं मेरे बुक जर्नी का, और किस तरीके से इसमें काम किया जाता है और किस तरीके से आप अपने किताब भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये मेरा स्टॉक है जो मेरे घर पे ही रखा है मेरे किताबों का। आइए दोस्तों इस वीडियो के एजेंडा को देखते हैं। तो आज हम चर्चा करने वाले दोस्तों कि हम कि किस तरीके से हम अपना बिजनेस का रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं एक बुक के फॉर्म में, राइट। ये दोस्तों नए जमाने का बिजनेस का विजिटिंग कार्ड है, ये नए जमाने का अपना बिजनेस का ब्रोशर है। अब पुराना जमाना नहीं रहा कि लोग जो है अपना कार्ड शेयर करते रहे, राइट। ये ओवरसीज में पूरा पैटर्न चेंज हो रहा है, राइट। आज अपने लोग अपने बिजनेस के किताबें बना रहे हैं, राइट। अपने किताब होते हैं चाहे छोटे या बड़े, और वही एक उनका बिजनेस का रिप्रेजेंटेशन होता है। तो इस वीडियो का हमारा एजेंडा होगा कि हम कैसे पोटेंशियल कस्टमर बायर्स के पास पहुंच सकते हैं। नॉर्मली आप अपने बिजनेस विजिटिंग कार्ड और ब्रोशर बनाओगे तो वो कोई सर्च करके तो फाइंड नहीं करेगा, राइट। कोई सर्च करके तो फाइंड नहीं कर सकता ना। जब वो आपको मिलेगा या आपको मेल करेगा या आपको व्हाट्सएप करेगा तब आप शेयर कर सकते हो, या फिर उनके कॉन्टेक्ट को ढूंढ के आप उसको शेयर कर सकते हो। लेकिन यहां पर हमारी कोशिश ये होगी कि जहां पर बायर्स है, राइट, वहां पर हम पहुंच जाएंगे। हमारा हमारा एक तरीके से बुक का रिप्रेजेंटेशन होगा। ये एक तरीके से दोस्तों ट्रेड फेयर जैसा है। जैसे ट्रेड फेयर में आपने फॉरेन में कहीं स्टॉल लगाया है और काफी सारे लोग आपको देखने आते हैं, आप, आपका एक तरीके से बिजनेस का रिप्रेजेंटेशन होगा। ये आए, हम आगे इसमें देखेंगे। आ, किताबों में प्रॉफिट मार्जिन्स कितना होता है, राइट। तो किताबों में तो प्रॉफिट मार्जिन जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं शेयर कर रहा हूँ, कोई आपको ज़्यादा भी कहेगा, और कोई जो मैं टेक्निक आपको कह रहा हूँ वही टेक्निक से सिमिलर टेक्निक वाले लोग अप्लाई करके करोड़पति भी बने हुए हैं, राइट। ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स भी आपको मिल जाएंगे जिन्होंने करोड़ों रुपया, राइट, बुक जो है अपना लिख के, इनफैक्ट मैं कहूंगा बुक को बुक को मार्केटिंग करके, राइट, लिखा भी नहीं लेकिन मार्केटिंग करके करोड़ों रुपया बनाया, राइट। और वो कहते हैं कि ऑथर और राइटर में डिफरेंस होता है। ऑथर का मतलब यह है जो बुक का ओनरशिप ऑथर क्लेम करता है, राइट, और राइटर वो होता है जिन्होंने लिखा होता है। तो ऑथर और राइटर में भी एक तरीके का डिफरेंस है। और तो चाहे फॉर एग्जांपल कंटेंट मैंने कुछ लिखा, आपको दिया और आप वो एक किताब के फॉर्म में आगे सेल कर रहे हो, तो ओनरशिप आपका हो जाएगा। मैंने केवल राइटिंग आपको किया, राइटिंग के मैंने कुछ चार्ज लिए, राइट, और अल्टीमेटली ऑथर आपके पास है और आप उनके ऑथर माने जाओगे, राइट। तो बुक दूसरों से लिखवा के भी, राइट, बहुत कम पैसों से मार्केट कर रहे हैं काफी लोग और बहुत पैसा कमा रहे हैं, राइट। <clears throat> काफी सारे अगर आप रिसर्च स्टडी करोगे, राइट, तो जो ऑथर बहुत अमीर हैं, राइट, जो ऑथर बहुत आगे, वो एक्चुअली एक बुक को सेल्स फनल की तरह बनाते हैं, राइट। सेल्स फनल का मतलब दोस्तों क्या है कि बुक किताब से उनका इतना प्रॉफिट नहीं होता, राइट, बुक किताब से इतना प्रॉफिट नहीं होता, लेकिन बुक पढ़ने के बाद उनकी प्रोडक्ट और सर्विसेज ली जाती है। उनको अलग-अलग कॉलेज स्कूल में या उनके सेमिनार्स में उनको बुलाया जाता है या उनकी प्रोडक्ट्स खरीदी जाती है और इस तरीके से उनका एक ब्रांडिंग बन जाता है, राइट। ऐसे बहुत ही सारे लोग हैं जिन्होंने किताब से अपना इंपैक्ट जमाया हुआ है, राइट। बड़े छोटे से बड़े बिजनेसमैन इसमें शामिल हैं। दोस्तों मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, जो मैं आपको आगे इस वीडियो में शेयर करूंगा, वो तकरीबन 25% ऑफ प्रॉफिट मार्जिन तो ये आपको दे ही सकता है बुक में से। फिर आगे जो आपके सेल्स फनल के प्रोडक्ट सर्विसेज है उसमें तो मार्जिन आप खुद तय करते हैं, वो अलग बात हो गई। लेकिन केवल किताब जो है वो भी आपका प्रॉफिटेबल चीज माना जाता है। नॉर्मली आपका बिजनेस विजिटिंग कार्ड और ब्रोशर आपको प्रॉफिट नहीं दिला सकता, लेकिन ये आपको प्रॉफिट भी दिला सकता है, राइट। तो हम देखेंगे कि किस तरीके से ये एज अ मार्केटिंग मॉड्यूल आज के मॉडर्न वर्ल्ड में यूज होता है। We are going to see that thoroughly. ये एक तरीके का आपका प्रोडक्ट विदाउट इन्वेस्टमेंट है, राइट। ये वर्चुअली जीरो इन्वेस्टमेंट में आप अपना किताब लिख सकते हो, राइट, और आप अपना किताब पब्लिश कर सकते हो। वर्चुअली जीरो इन्वेस्टमेंट दोस्तों, राइट। ये मैं आपको आगे बताऊंगा, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। How to create a unique content that also we are going to see, जो प्लेजरिज्म फ्री हो, कहीं से कॉपी पेस्ट ना किया गया हो। कंटेंट में खुद आप कैसे बना सकते हो, राइट, कैसे रिसर्च स्टडी करके अपना कंटेंट आप खुद बना सकते हो, राइट। हम राइटिंग पार्ट भी, क्रिएशन पार्ट भी इस वीडियो में देखेंगे, क्योंकि बहुत सारी दोस्तों मुझे क्वेरी आ रही है, सर हमको वेबसाइट कंटेंट बनाना है, हम कैसे वेबसाइट कंटेंट बनवाएं, हम को ईमेल करना है, हम ईमेल कंटेंट कैसे बनाएं, राइट। तो ये सारी चीज आप स्वयं खुद कैसे कर सकते हो, राइट, ये भी हम देखेंगे, क्योंकि ये आपके कंटेंट आपको हर जगह पे काम आता है। नॉर्मल आप मैसेज भी करते हो बायर को, वहां पर भी आपको ये काम आएगा, आपके वेबसाइट में, ईमेल में भी आपको बहुत यूजफुल होगा, और आपकी किताब आपको वो लिखनी है, राइट, आपकी किताब में भी ये बहुत यूजफुल होने वाला है, जैसे आपका ब्रोशर। फिर फर्दर दोस्तों हम देखेंगे कि किस तरीके से हमारा जो किताबों का कंटेंट है उससे लोग प्रेरित हो जाए कि हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज बाय करें, राइट। क्योंकि देखिए कोई किताब रीड कर रहा है तो इस एक क्या हो रहा है, वो आपके विचारों से, वो आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज से ज्यादा करीब आ रहा है, राइट। तो हमारा बस आगे एक एजेंडा इस वीडियो में फर्दर ये होगा कि किस तरीके से हम हमारी बुक को कनेक्टिंग लिंक कर देंगे हमारे प्रोडक्ट और सर्विसेज से, राइट, ताकि रीडर को भी बहुत फायदा हो और at the end of the day आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज भी आप उनको फर्दर दे और आप उनकी सेवा ज्यादा कर पाए अपने रीडर्स की, राइट। ये हम फर्दर देखेंगे। और किताबों का मार्केटिंग, बुक का मार्केटिंग, राइट, तो किस तरीके से दोस्तों हम मार्केटिंग कर सकते हैं, ये आपकी प्रोडक्ट और सर्विसेज में भी काम आएगा। It's not only about the book, right, ये केवल बुक की बात नहीं है, लेकिन ये आपकी हर प्रोडक्ट और सर्विसेज में ये वीडियो के जो एजेंडा हमारे पॉइंट्स हैं ये बहुत काम आने वाले हैं। तो बहुत ही फ्रूटफुल और यूजफुल वीडियो रहने वाला है दोस्तों। अगर आप बिजनेसमैन हैं या बिजनेस वुमन हैं तो वीडियो पूरा देखिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। <laughs> तो सबसे पहले मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं मेरा पेपर बैक बुक एक्सपीरियंस। दोस्तों ये कोई बात मैं इधर गूगल से इधर उधर उठा के आपको कह नहीं रहा हूं, लेकिन जो मेरा अनुभव है, राइट, वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। हालांकि मैंने मेरा बुक का जर्नी सबसे पहले डिजिटली लॉन्च किया था, लेकिन मैं यहां पर सबसे पहले एक्सपीरियंस पेपर बैक का देना चाहता हूं। एक्चुअली बुक जो है वो दो प्रकार की होती है मेनली। कैटेगरीज की अगर हम बात करें, एक फिक्शन किताबें होती है, दूसरी नॉन फिक्शन किताबें होती है। तो हम जो किताब लिखेंगे और हम जो हमारा बिजनेस का इम्पैक्ट हम जो क्रिएट करने जा रहे हैं वो नॉन फिक्शन कैटेगरी में होगा, राइट। अब ये डिफरेंस क्या है दोस्तों फिक्शन और नॉन फिक्शन में? फिक्शन का मतलब होता है स्टोरीज, काल्पनिक कथाएं जो रियलिटी बेस्ड नहीं होती, right. For example Harry Potter का ले लीजिए, राइट, तो वो हैरी पॉटर का जो कथा है, स्टोरी है, वो काल्पनिक है, ऐसा रियलिटी में कुछ लेना देना नहीं है। और नॉन फिक्शन जो वर्जन्स होता है वो रियलिटी बेस्ड होता है, राइट। जैसे आपने किसी का ऑटोबायोग्राफी पढ़ा है, राइट, जैसे आप रियलिटी कोई ऐप से एक्सपीरियंस शेयर करना है, कर रहा है, बिजनेस की किताबें होती है, राइट। सो हमारी जो कैटेगरी रहेगी वो रहेगी नॉन फिक्शन, राइट, जो बिजनेसमैन और बिजनेस वुमन के लिए आमतौर पर यह कैटेगरी बनाई गई है। अब जो पेपर बैक है, राइट, बहुत सारी बुक की ये फिजिकल जो हम बुक बोलते हैं वो पेपर बैक बोलते हैं, राइट। फिर उसमें हार्ड कवर होता है तो उसको हार्ड बाउंड बोलते हैं। थ्रेड धागे से टाई किया गया है उनका एज, तो फिर उसको थ्रेड बाउंड बोलते हैं, जैसे स्पाइरल बुक वगैरह होता है, राइट। तो paper back, right, is very famous, right, for the physical word copy book. तो यहाँ पर मैं दोस्तों पेपर बैक का एक्सपीरियंस आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। <laughs> अगर बुक कॉस्ट प्रिंट की बात करें तो तकरीबन अगर आपकी 100 पेज की किताब है तो 40 रुपए जितना आपका कॉस्ट आएगा बुक प्रिंट कराने का, उसको अच्छे से फॉर्मेट में। और मिनिमम थाउजेंड यहाँ पर किताब आपको प्रिंट करानी पड़ती है। ये डिपेंड्स होता है, इससे भी आप कम प्रिंट करा सकते हो लेकिन कॉस्ट और बढ़ जाएगा। साथ साथ में आपका एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट भी लग जाएगा तकरीबन दस रुपए के आसपास, क्योंकि उसका कवर भी आपको अच्छे से डिज़ाइन कराना होता है, वो कलर होता है, उसके थोड़े एक्स्ट्रा चार्ज आपको लगेंगे, उसका पैकिंग बॉक्स से में कराना पड़ेगा आपको, उसका टाइप भी होगा, तो एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट और दस रुपए का हो जाता है आपकी तकरीबन हंड्रेड पेजेस की किताब का। यानी कि अगर आपकी किताब आप हज़ार प्रिंट कराते हो तो आपका पचास हज़ार रुपये का जितना आपका कॉस्ट आएगा, यानी कि पर बुक यहाँ पर आपका कॉस्ट आएगा पचास रुपये, राइट। और इसकी एमआरपी जो मैंने रखी थी, राइट, जो मैंने फर्स्ट हार्ड बुक प्रिंट करवाई थी उसकी मैंने एमआरपी रखी थी 249 की, जो export import made very easy थी उसकी, राइट, 249 रुपीस का मैंने उसका प्राइस रखा था एमआरपी। तो जैसे दोस्तों मैंने कहा कि पर बुक का कॉस्ट भी यहाँ पर लिख देते फिफ्टी INR, एक बुक का यह कॉस्ट हो जाता है, और उनकी एमआरपी जो है वो 249 INR मैंने रखी थी, रेड बुक की एमआरपी। अब दोस्तों इसका अगर आप प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे, राइट, तो यहाँ पर आपको देख के क्लियरली लग रहा होगा कि आपका पर बुक का प्रॉफिट मार्जिन 199 रुपीस हो रहा है। अब प्रॉफिट मार्जिन इसको हम परसेंटेज में देखेंगे, राइट, तो ये 398% हो रहा है, यानी कि देखिए दोस्तों तकरीबन 400 टका आपको प्रॉफिट मिल रहा है, राइट। आपने बहुत सारे ऐसे यूट्यूब वीडियो देखे होंगे कि प्रोडक्ट की कॉस्ट बहुत कम होती है और प्राइस उनकी बहुत ज़्यादा होती है, तो बहुत अच्छा मार्जिन है, अच्छा मार्जिन है। दोस्तों ये सारी चीज़ों को देख के आप बेवकूफ़ कभी मत बनिएगा, राइट। ये 400-500 टका मैंने कुछ वीडियोस ऐसे देखे थे कि व्हीट फ्लोर आप एक्सपोर्ट करो, राइट, इतना टका मार्जिन, ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करो इसमें 300-400 टका मार्जिन, राइट। ऐसे वीडियो बनाने वालों से केवल आप एक ही चीज़ बता देना कि ये चीज़ मुझे एक्सपोर्ट करनी है, राइट, आप मुझे केवल 100 टका, 50 टका या 5 टका मार्जिन दे दो, बाकी का आप रख लो, राइट, सब भाग जाएंगे, कोई नहीं करके देगा, राइट। तो इस तरीके से आप बेवकूफ़ी में मत पड़िएगा, क्योंकि ये कंसेप्ट में मैंने मैंने फर्स्ट बुक लॉन्च लॉन्च किया था, उसमें मुझे लॉस हो गया दोस्तों।
राइट। तो इस तरीके का 400 का टका मुझे मार्जिन मिला ही नहीं। हाउएवर जैसे मैंने कहा दोस्तों, किताबें जो है मैं प्रॉफिट के लिए कभी नहीं लिखता और आपको भी नहीं लिखनी चाहिए। किताब जो है it's like your sales funnel, right. अब इसमें दो क्यों देखिए दोस्तों किस तरीके का इसमें हमको खर्चा लगता है। जैसे गूगल एड्स का मुझे कॉस्ट लगा था वो टेन रुपीज पर क्लिक था, राइट, मेरी पर्टिकुलर एक किताब के लिए। और क्योंकि देखिए हमारी किताब ऐसे तो कोई ले नहीं लेगा, राइट, ऐसे तो आप प्रोडक्ट कितने की भी रख लो, आप अपने मन के मर्जी के मालिक हो, राइट। इसकी कॉस्ट आप हजार भी रख सकते हो, लाख भी रख सकते हो, लेकिन समबडी हैज टू बाय ना। तो ये सारी चीजों में right you need to spend a lot in marketing, right. अपनी ब्रांड बिल्डअप करने के लिए, मार्केटिंग करने के लिए कितने का खर्चा आता है, right, it's very expensive. So यहाँ पर गूगल एड्स का अगर आप कॉस्ट देखें टेन रुपीज पर क्लिक का, और दस क्लिक हम अप्रोक्सीमेटली कोई कर देगा अलग अलग लोग, तो सौ रुपए तो केवल आपकी वेबसाइट में आपकी बुक देखने के लिए आपको चले गए, राइट। अब लॉजिस्टिक्स भी तो चलेगा, कोई ऑर्डर देता है तो पचास रुपए जितना कुरियर वाला भी ले लेगा, कुरियर, पैकिंग, बिलिंग, ये सारी चीजें भी तो आपको करनी पड़ेगी, राइट। तो देखिए डेढ़ सौ रुपए तो यहीं से निकल गए हमारे, राइट। अब और भी ज्यादा क्लिक्स होती है बाई जो है उस, क्योंकि सब लोग क्लिक करके लेने नहीं वाले हैं ना, right, not everybody are going to buy, कुछ लोग देख के निकल जाएंगे, राइट। तो गूगल एड में हमने पोटेंशियल एड रन किए कराया पर टारगेट कीवर्ड को लेके, राइट। तो आप देखिए कि हमारा जो है केवल 49 जो है वो प्रॉफिट हो रहा है पर बुक, राइट। तो आप नॉर्मल कोई व्यक्ति अगर ऐसे ही कैलकुलेशन करेगा तो उसको लगेगा कि भाई इसमें तो बहुत प्रॉफिट है, लेकिन जब प्रैक्टिकली जब लोग करते हैं ना काम, तब पता चलता है कि भाई इसमें क्या प्रॉफिट है क्या लॉस है, राइट। और अगर दोस्तों मैं मेरे प्रॉफिटेबल एक्सपीरियंस की बात करूं तो मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस डिजिटल किताबों से पब्लिश करने से मिला, ना कि फिजिकल बुक, राइट। क्योंकि ये बहुत ईजी भी था, इससे कॉस्ट भी कम आया, मैं लोगों को कम कॉस्ट में भी दे सका और अच्छा प्रॉफिट भी हुआ, और वो बुक रीडर्स जो है मेरे क्लाइंट और कस्टमर भी बन पाए, राइट। तो बहुत ही यूजफुल रहता है दोस्तों किताब पब्लिश करना अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के लिए। और दोस्तों जब भी आप बुक अपने ग्रुप सर्कल, अपने बिजनेस सर्कल में आप डिस्ट्रीब्यूट करते हो तो इससे एक बहुत ही अच्छी इंपैक्ट क्रिएट होती है, राइट। और आप जो है ज़्यादा अच्छे लेवल के लोगों के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो और वो आपको अच्छा समय दे सकते हैं और वहाँ से अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी क्लिक होती है। So always book helps a lot, right. एक और दोस्तों बड़ी सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि ओवरसीज कंट्री में अगर आपको बिजनेस एस्टैब्लिश करना है या सेटअप डालना है, राइट, यहाँ वहां पर स्टे करना है, तो ऑथर को हमेशा बहुत अच्छी प्रेफरेंस दी जाती है, एक अच्छी नज़र से देखा जाता है ऑथर को। तो अगर आप दोस्तों ऑथर बन जाते हो तो बड़ी कंट्रीज जैसे यूएस है, कनाडा है, यूरोपियन कंट्रीज है, वहां पर आपको वीजा में प्रेफरेंस दिया जाएगा, right. It's just like a cherry on cake, right, कि केक है उसके ऊपर एक चेरी लग जाती है। इसी तरीके से आप ऑथर हो तो आपको ओवरसीज कंट्री में चाहे बिजनेस वीजा हो या अदर वीजाज हो, राइट, या अदर विजिटिंग वीजाज हो, आपको अच्छी नजर से देखा जाएगा और आपको एक अच्छा प्रेफरेंस मिलेगा। या आप किसी भी वीजा के अच्छे एक्सपर्ट से पूछ सकते हो, राइट, कि ऑथर होना कितना वैल्यूएबल होता है वीजाज के लिए। अब फर्दर दोस्तों देखते हैं कि कैसे हम एक इंप्रेसिव कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से हम ऑथर बन सकते हैं। और ये केवल कंटेंट बुक के लिए ही नहीं, लेकिन आपकी वेबसाइट जो होगी उस पर भी कंटेंट चाहिए होगा, तो कैसे कंटेंट हम इंप्रेसिव बना सकते हैं, ईमेल हम करते हैं तो कैसे कंटेंट हम बना सकते हैं, तो ये चलिए दोस्तों सीखते हैं। तो दोस्तों इससे पहले भी मैं आपको एग्जांपल एक दे देता हूं। एक ऑथर है जो है स्टीफन पायरालॉस। ये ऑथर जो है, इनसे आप इनके यूट्यूब चैनल से आप काफी सारी चीजें सीख सकते हो। काफी अमीर बने हैं और तो बड़े-बड़े ये वेकेशन करते हैं और इनका यूट्यूब चैनल है प्रोजेक्ट लाइफ मास्टरी करके, राइट, ये आप चेक कर सकते हो। उसमें वो काफी सारी बातें बताते हैं कि किस तरीके से एक ऑथर बहुत ही अमीर बन सकता है और इनके फंडामेंटल्स ये बताते हैं। कुछ चीजें आपको शॉकिंग लगेगी, जैसे ऑथर और राइटर में बड़ा डिफरेंस होता है दोस्तों। तो ऑथर जो है, ऑथर जरूरी नहीं है कि खुद ही किताब लिखे, वो दूसरों से किताब लिखवा भी सकते हैं, लेकिन खुद की ऑथोरिटी, राइट, वो किताब के मालिक, राइट, वो अपने आप को बताते हैं। और जैसे आप समझिए दोस्तों कि आपका घर है तो आपका घर आपने नहीं बनाया, ठीक है, वो आम मजदूर लेबर्स ने आपका घर बनाया है, लेकिन घर आपका माना जा रहा है। क्यों? क्योंकि आपकी ओनरशिप है। इसी तरीके से किताबों में भी ऐसा होता है। तो स्टीफन के, मैंने एक उनके वीडियो में देखा था, सुना था कि करीबन 200-250 से भी ज्यादा उनकी किताब है, लेकिन उन्होंने ऑलमोस्ट कोई किताब नहीं लिखी है, राइट। उन्होंने केवल अपनी अथॉरिटी, राइट, बताई है। अब यहां पर दोस्तों मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि आप दूसरों से किताब लिखवा लीजिए, इसके लिए तो आपके साथ Freelancers की वेबसाइट में बहुत सारे ऑप्शन है। लेकिन यहां पर मैं चाहता हूं दोस्तों इनिशियल स्टेज में कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट आप अच्छे से अच्छा कंटेंट क्रिएट कर सकते हो, राइट। हम किस तरीके से दूसरों में से सीख के, राइट, अपने बिजनेस के लिए, अपनी बुक के लिए हम कंटेंट को इंप्लीमेंट कर सकते हैं, राइट, और हम एक यूनिक अपना क्रिएट कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों। तो आइए हम दे, देखते हैं, इसको सीखते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना यह होगा कि आपको जो कंटेंट के बारे में लिखना है उसका आपको ज्यादा से ज्यादा गूगल रिसर्च करना होगा, ज्यादा से ज्यादा आपको रिसर्च करना होगा। अब जैसे मैं मेरी वेबसाइट से ही कुछ कंटेंट लेता हूं और उसमें ही हम कुछ रीमॉडिफाई करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब मान लेते हैं दोस्तों कि आपको मेरी वेबसाइट का कुछ कंटेंट अच्छा लगता है, जैसे कि ये फर्स्ट पैराग्राफ आपको बहुत अच्छा लगा, राइट। आप चाहते हो कि काशी आपका हो या आपका ओनरशिप हो, लेकिन एक्चुअली क्या होता है कि जब भी कोई कंटेंट मेरी वेबसाइट में से दूसरी वेबसाइट में कोई कॉपी पेस्ट करेगा तो जो प्लेजरिज्म चेकर है उसमें तुरंत डिटेक्ट हो जाएगा कि ये कंटेंट Barai Overseas से लिया गया है। अगर मैं कहीं और जगह से उठा के मेरी वेबसाइट में डालता हूं तो भी प्लेजरिज्म चेकर बता देगा कि ये कंटेंट सबसे पहली बार कहां पे बना था, उनका ओरिजिन कहां था। और ये सारे प्लेजरिज्म चेकर दोस्तों फ्री में अवेलेबल होते हैं। आप जस्ट प्लेजरिज्म चेकर आप करोगे तो आपको गूगल से बहुत सारे ऐसे मिल जाएंगे। तो यहां पर कंटेंट कॉपी पेस्ट कोई करेगा, राइट, तो उनको पता चलेगा कि ये ओरिजिन कहां का है। तो ये अब आप, आपके माइंड में दोस्तों ये हो सकता है कि मैं मेरी वेबसाइट में जो भी कंटेंट डालूं क्या फर्क पड़ता है। नहीं दोस्तों, लेकिन गूगल का ऑटोमेटिक एल्गोरिथम होता है। अगर आपने कंटेंट कॉपी पेस्ट डाला तो आपका वेबसाइट बहुत पीछे आएगा, आगे आएगा ही नहीं। ये बहुत जरूरी है कि आपका कंटेंट जो है वो फ्रेश हो, यूनिक हो, राइट। अब आईटी बिजनेस वालों से आप वेबसाइट डेवलप करवाते हैं तो क्या होता है, प्लेजरिज्म बहुत आता है क्योंकि वो कॉपी पेस्ट कर देते हैं। यहां पर देखिए हंड्रेड परसेंट प्लेजरिज्म, यानी कि ये कंटेंट पूरा का पूरा Barai Overseas की वेबसाइट से उठाया गया है। ये साफ कोई दे, देख सकता है दोस्तों। अब हम ऐसा क्या करें कि ये कंटेंट बहुत ही अच्छा है, अब आप चाहते हो कि आप अपनी वेबसाइट में आवे और प्लेजरिज्म ना हो, तो इसके लिए हम इजी फ्री टेक्निक क्या अप्लाई कर सकते हैं। नो डाउट आप एक्सपर्ट की तो हेल्प ले सकते हो, you will be getting lot of content writer, copy writer to do the task for you. लेकिन अभी हमारे पास उतना बजट नहीं है, हम स्टार्टअप हैं, हम सीखना चाहते हैं, हम आगे बढ़ना चाहते हैं, हम बेसिक लेवल पे हैं, तो हमको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा चेंजेस करना पड़ेगा। जैसे यहां पर Barai Overseas है, उसके जगह मैं यहां पर एक्स वाई जेड ओवरसीज किया, ठीक है, बाकी का मैंने एज इट इज रखा हुआ है। तो अब चेक करते हैं कि मैं Barai Overseas की जगह पे एक छोटा सा चेंज एक्स वाई जेड ओवरसीज करता हूं तो इसके क्या परिणाम आते हैं। मैं वापस से वो चेक करता हूं। सो लेट्स चेक इट और पता लगाते हैं कि क्या रिजल्ट आके निकलता है। सो, यहां पर हमने देखा दोस्तों कि देखिए 50-50 हो गया, यानी कि 50% कंटेंट यूनिक हो गया और 50% प्लेजरिज्म हो गया। एक्चुअली दोस्तों क्या है कि इसमें दो लाइनें थी, एक लाइन में आपने नाम चेंज कर दिया, ठीक है, तो अभी तो आपने थोड़ा ये यूनिक माना जाता है दोस्तों, आपको थोड़ा सा चेंज करना होता है, लेकिन दूसरे लाइन में कोई चेंज नहीं था तो वो कॉपीड माना जाता है। यानी कि दोस्तों मैं आपको समझाना यह चाह रहा था कि आपको बहुत ज्यादा बदलाव करने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा सा बदलाव करोगे ना तो भी आपका कंटेंट एकदम यूनिक आ जाएगा, राइट। अब जैसे आपने पूरा पैसेज लिया हुआ है और केवल आप नाम चेंज करोगे तो वही लाइन यूनिक होगा, बाकी का तो कॉपीड है ही, कॉपीड ही है। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि पूरा का पूरा कंटेंट जो है हमारा यूनिक आ जाए, राइट। तो दोस्तों इसके लिए एक टेक्निक है, राइट, ये मैं, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों, ये कहीं पे नहीं मिलेगा। ये ExportImport Business के लिए ये वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों, आपको बहुत फायदा होने वाला है आपके कंटेंट क्रिएशन में, राइट। क्योंकि बहुत सारी एक्सपोर्टर्स की वेबसाइट से आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिलेगा, तो आप इससे समझ पाओगे कि कैसे हम अपनी वेबसाइट में या अपने बुक के लिए हम ये चीजों को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों गूगल ट्रांसलेटर का हेल्प लीजिएगा। गूगल ट्रांसलेटर में सबसे पहले आप English English to Spanish convert कर दीजिए। जो भी कंटेंट आपको वेबसाइट से अच्छा लगे, जैसे मैंने यहां पर मेरा कंटेंट ही उठाया है, उसको मैंने कन्वर्ट स्पेनिश लैंग्वेज में कर दिया। अब स्पेनिश वाला कॉपी कर दीजिए, ठीक है। वापस से गूगल ट्रांसलेटर में चले जाइए, वो स्पेनिश कंटेंट डालिए, स्पेनिश टू आप फ्रेंच कर दीजिए, ठीक है। ये स्पेनिश टू फ्रेंच आप कर दीजिए। अब ये मेरा जो कंटेंट है स्पेनिश टू फ्रेंच हो गया। अब फ्रेंच का कंटेंट मैं कॉपी कर देता हूं, राइट। अब मुझे करना यह है कि फ्रेंच का जो कंटेंट मैंने यहां पर सीधा सीधा पेस्ट किया है वो मैं बैक टू इंग्लिश कर दूंगा, राइट। अब जब भी मैं ये फ्रेंच कंटेंट को इंग्लिश कर देता हूं और वापस मैं प्लेजरिज्म चेकर में जा उसको पेस्ट कर रहा हूं, अब दोस्तों आप चेक करिएगा कि ये क्या रिजल्ट आपको देता है। ये एक तरीके से जादुई रिजल्ट आपको देने वाला है। देखिए दोस्तों, see the magic, see the magic of content creation, see the magic, right. अब देखिए 100% यूनिक दोस्तों, 100% यूनिक, आपका कंटेंट पूरा का पूरा यूनिक हो गया। अब ये कैसे हो गया दोस्तों? ये एक मैजिक है दोस्तों गूगल के टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन का। उन्होंने अपना ट्रांसलेटर इतना अपग्रेड किया है, इतना अच्छा अपग्रेड किया है कि जिससे हम ये फायदा ले पा रहे हैं। ये बहुत दोस्तों कम लोग जानते हैं। ये मैंने दोस्तों मेरे एक्सपीरियंस से सीखा हुआ है। आप भी ये चीज जो है इसको अप्लाई कीजिएगा। अब ये मैं आपको आपकी भाषा में, साधारण भाषा में बताऊं तो ये हुआ क्या है कि मान लीजिए कि आपकी कोई किताब जो है वो आपने इंग्लिश में लिखी है, अब आपने किसी को कन्वर्ट कराने के लिए भी गुजराती में, उसने गुजराती में किताब बना दी। अब ये गुजराती वाली जो किताब है वो वापस आपने किसी दूसरे कन्वर्टर को दी कन्वर्ट करने के लिए इंग्लिश में वापस, तो इंग्लिश में जो गुजराती किताब कन्वर्ट होगी, राइट, वो थोड़ी यूनिक ही होगी ना, एज इट इज तो नहीं होगी, क्योंकि इंग्लिश में ओरिजिन आपने लिखा था और अल्टीमेटली कन्वर्ट जो किया हुआ है किसी दूसरे पर्सन ने किया हुआ है, राइट। तो इट्स जस्ट लाइक दैट कि मैं अगर कोई निबंध लिखता हूं किसी टॉपिक के ऊपर, तो मेरा निबंध भले इंग्लिश में है और आपका निबंध भी इंग्लिश में है, तो दोनों में थोड़ा फर्क तो आएगा। इसी तरीके से ये जितना ऑर्गेनिक होता है, जितना नेचुरल ट्रांसलेटर होता है, उतना ये आपको फर्क पड़ देता है। अब यहां पर दोस्तों आप देखिए कि कितना अच्छा यहां पर कन्वर्ट हुआ है कि छोटी छोटी चीज है, जैसे एज इट इज अगर मैं, मैं दोनों मेरे पैसेज यहां पर रखे हुए हैं तो देखिए कि इसमें चेंज है, कि यहाँ पर थोड़ा बदलाव कर दिया गया है। जैसे यहाँ पर वी एम्पावर है, राइट, वी एनेबल की जगह वी एम्पावर नीचे आ गया है, राइट। फिर आप नीचे देख सकते हो कि यहाँ पर export import guidance and guidelines आ गया है। मतलब इसमें थोड़ा और बदलाव भी आप कर सकते हो, लेकिन ये बहुत यूजफुल है दोस्तों। आपका कंटेंट जो है सीधा यूनिक कर देता है, बहुत ही अच्छा दोस्तों ये चीज है। अब दोस्तों मैंने मेरे जो तीन नए किताब लिखे हैं, राइट, जो मैं पब्लिश करने के लिए जा रहा हूं, वो तीनों मैं आपको बताना चाहता हूं, राइट। एक मैंने किताब यहां पर लिखा है, वो है Bhagavad Gita as it is, जो प्रभुपदा का है, उसको कैसे समझे। हाउएवर मैंने मेरा बेसिक किताब तो मैंने लॉन्च किया ही हुआ है भगवद गीता के बारे में, लेकिन एडवांस किताब को समझना थोड़ा डिफिकल्ट है। तो मैंने ये किताब एक बनाया हुआ है जिससे आप एडवांस लेवल का भगवद गीता समझ सकते हो, राइट। तो ये मेरा एक बुक है, वो मैंने कंटेंट क्रिएट। अब देखिए दोस्तों, कंटेंट आपको जन्म से ही नहीं आता होगा, आपको भी रिसर्च करना होगा, आपको भी स्टडी करना होगा। तो मैंने बहुत सारी जगह से दोस्तों ये रिसर्च स्टडी किया, काफी वेबसाइट वगैरह सर्व किए। आप बिलीव नहीं करोगे, ये जो कंटेंट है ये डेढ़ सौ वेबसाइट से भी ज्यादा का सर्फिंग के बाद है, और काफी घंटे, काफी टाइम लगा है दोस्तों मुझे करने में, राइट। तो कोई भी समझदार बंदा होगा वो क्या करेगा, वो सीधा जाके मेरा बुक परचेस कर लेगा, राइट। सिर्फ मेरा बुक ही नहीं, लेकिन बहुत सारे ऐसे अवेलेबल बुक सोर्स होते हैं जो आपका समय बचाते हैं, राइट। अगर आप घंटों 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 रिसर्च करते रहोगे, अभी देखिए जैसे मैं आपको वेदा का ही एग्जांपल देता हूं, राइट। अब आप वेदा पूरा पढ़ने जाओगे, राइट, तो उसमें से आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो हमारा शास्त्र क्या कहता है, हमारा शास्त्र यह है कि कहता है कि अगर आपको फल चाहिए, अगर आपको एक फ्रूट चाहिए, राइट, तो आपको जो है श्रीमद् भागवतम ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये सर्वश्रेष्ठ है। हालांकि वो पिक वेदा में से ही किया गया है, राइट, लेकिन वो आपको रिजल्ट जो है सबसे बेस्ट देता है। यही चीज है कि इंटरनेट पे तो सब चीज मिली है, लेकिन बेस्ट से बेस्ट कलेक्ट करके जो लोग बंदे अपनी किताब बनाते हैं, अपनी बुक बनाते हैं ना दोस्तों, इनकी किताबें बहुत चलती है, राइट। और यहां पर मैं आपको सारा बताने वाला हूं, मैं मेरा सेल्स भी बताऊंगा दोस्तों, यहां पर जो है अपना किताबों को पब्लिश कैसे किया जाता है वो भी बताता हूं। सिर्फ कंटेंट बनाना यही नहीं, बल्कि सारी की सारी चीज मैं आपको बताना चाहता हूं ताकि ये आपके बिजनेस पे बहुत ही फ्रूटफुल हो पाए, राइट। तो मैंने दूसरी जो है, मैंने बाइबल भी लिखी है, राइट, फॉर द बिगिनर्स। मैंने कुरान भी यहां पर लिखी है, मतलब कुरान की ग्लोरीज, राइट, ग्लोरीज मतलब उनकी एक इंपैक्ट, उनकी एक इंपॉर्टेंस, ठीक है। तो ये सारे कंटेंट जो है दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं। किसको दो, इसको हमको EPUB फाइल में भी करना होगा किस तरीके से। और दोस्तों बड़ी से बड़ी बात यह है कि सारा फ्री में हो जाता है दोस्तों, इट्स फ्री. सिर्फ आपको वर्चुअली फ्री में बोल रहा हूं, कुछ खर्चा होता है जैसा आपका इंटरनेट पैकेज सब वगैरह आप चीज लेते हो, बाकी तो दोस्तों सारी चीजें फ्री है, राइट। फ्री की आप किताबें पब्लिश करोगे, अपना कंटेंट पब्लिश करोगे और उसकी आपको रॉयल्टीज बेनिफिट भी मिलता है, और आप सबसे बड़ा फायदा आपके बिजनेस को होता है। That's the biggest benefit you get in this.
और दोस्तों वापस मैं आपको बता देता हूं, बुक आपको लिखना जरूरी नहीं है। बड़े बड़े ऑथर्स ने अपने किताबें लिखवाए हैं। मैं आपको ऐसे बहुत एग्जांपल दे सकता हूं। आप बड़े ऑथर देख लीजिए, जैक कैनाफील्ड है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अलग अलग लोगों के पास से जाके छोटी छोटी स्टोरियां ली, राइट, और ऐसे पचास सौ लोगों के साथ स्टोरियां कलेक्ट करके अपना किताब बना दिया। और आप बिलीव नहीं करोगे, ये लाखों करोड़ों कमा रहे हैं। इनकी किताब है जो बेस्ट सेलर रही, the chicken soup for the soul book, right. और ये जो बॉब प्रॉक्टर है उनके पास से स्टोरी ली थी, और भी काफी सारे पास से ये जैक भाई ने स्टोरी ली थी और एक ऑर्गेनाइज तरीके से किताब में रख दिया और उनकी किताब हिट हो गई, राइट। दोस्तों यानी कि आप समझिए कि लिखना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट, मकान बनाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? ओनरशिप होना, वो लिखाई में आपकी मालिकी होना, राइट, अपना ओनरशिप होना, ये जरूरी है। इसको ही ऑथर कहते हैं। तो बड़े-बड़े ऑथर जो होते हैं उनके पास आइडियाज होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कॉपी पेस्ट करते हैं, नहीं, उनके पास आइडियाज होते हैं, राइट। और वो आइडिया से जो अच्छे राइटर है उसके पास से वो लिखवा लेते हैं। और डैन लॉक भी कुछ इसी तरीके का चीजों को इंफसाइज करते थे। उन्होंने कहा था कि ऐसा मुझे मत बोलना कि I am best writing author, right, I am not best writing author, I am best selling author. तो ये भी दोस्तों यही चीज को इंफसाइज करता है। दोस्तों जब मैंने लिखना शुरू किया तब मुझे ये ऑथर वाले कॉन्सेप्ट में या ये बुक के कॉन्सेप्ट्स में इसको कैसे सेल करना, कैसे आगे बढ़ना मुझे पता नहीं था। मैंने मेरा एक्सपीरियंस से मेरा बुक लिखा था export import made very easy, वो काफी अच्छा चला। तो मैंने एक किताब और लिखा जो बुक को मैंने नाम दिया writing and selling books made very easy, क्योंकि मुझे लगा कि यार ऑथर अपना किताब अपने आप ही लिखते हैं, राइट, लेकिन इसके रिव्यूज मुझे यूएसए से खराब आने शुरू हो गए, राइट, और एक व्यक्ति ने मुझे वन स्टार दे दिया। तो मैंने जस्ट कोशिश करना चाहा कि मैं अपने आप को कैसे इंप्रूव कर पाऊं। मैंने बात करने की कोशिश की, राइट, तो उन्होंने मुझे बताया कि देखिए कोई लिखता है ही नहीं, राइट, जो बड़े लोग हैं उनके पास समय ही नहीं है कोई चीजों को लिखे, वो अच्छी तरीके से चीजों को प्रेजेंट करते हैं, राइट। अब आप अपने आप लिखते हो, देखिए लिखना तो एक मजदूरी का काम है, ये मजदूर का काम है लिखना, राइट। जो बिजनेसमैन होते हैं, जो एक हाई लेवल ऑथर होते हैं, वो चीजों को अच्छे से प्रेजेंट करना जानते हैं। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हावेवर मैंने इसमें मेरा एक्सपीरियंस शेयर किया था, राइट, और मैंने उसके बाद इस किताब को काफी अपडेट किया, राइट, और फर्दर जो है ये किताब के पॉजिटिव रिव्यूज आने मुझे शुरू हुए, क्योंकि डिजिटल बुक था तो it is good that I can update it also later on, right. तो ये चीज की बात है दोस्तों। और दोस्तों आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना कि ऑथर राइटर नहीं हो सकता। बहुत सारी किताबें हैं, राइट, जो ऑथर ही ऑथर ने ही लिखी है, लेकिन ज़्यादातर वो किताबें हैं वो फिक्शन बेस्ड होती है, राइट। जो नॉन फिक्शन बेस्ड होती है किताबें वो आमतौर पर बिजनेसमैन ने लिखी है या फिर वो लोगों ने लिखी है जिनको बिजनेस का अनुभव है, एक्सपीरियंस है, कहीं काम किया है, टेक्निकल नॉलेज है, वो नॉन फिक्शन किताबें राइट ज़्यादा लिखते हैं या ज़्यादा मैं कहूँगा लिखवाते हैं, राइट। तो हाउएवर बस दोस्तों हमको समझना ये है कि कंटेंट जो है हम कैसे भी करके क्रिएट कर सकते हैं। शुरुआत में आप खुद ट्राई करिए, क्योंकि दोस्तों मैं तो मेरी किताबें सारी खुद ही लिखता था, राइट, इसीलिए मैंने ये राइटिंग एंड सेलिंग बुक का नाम दिया था। और इसमें मेन चीज आती है मार्केटिंग, और ये बात जो है मैंने अमीश भाई त्रिपाठी जो ऑथर है उनसे सुनी है कि उनके पास बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जो जानते हैं, hundreds of book he knows, की जो बेस्ट सेलिंग बन बन सकती थी, लेकिन वो किताबों को किसी ने पढ़ा तक नहीं, किसी को पता भी नहीं चला, क्योंकि ऑथर को पता ही नहीं था कि मार्केटिंग कैसे किया जाए। तो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से मार्केटिंग हो पाए। और ये जो अमीश त्रिपाठी जी है, राइट, इन्होंने अपनी किताब मार्केटिंग करने के लिए एक वीडियो बनाए थे, और वो जो मल्टीप्लेक्स होते हैं, राइट, जहां पर मूवीज चलती है, वहां पर जो इंट्रो, जो इनिशियली या ब्रेक में लोकल एड्स आती है, वहां पर ऐसी एड्स रन कराई थी दोस्तों। वो आप रीजनेबल बजट में कर सकते हो एक लेवल पे पहुंच के, और एक तरीके का मूवी, राइट, थिएटर लोग बैठने वहां पर बैठे हैं मूवी थिएटर देखने के लिए, और वहां पर आपकी एड्स रन होती है just like an movie for your book, तो सीधा आपका सेल्स जो
Scion of Ikshvaku. Coming soon.
है वो ट्रिगर हो जाता है। और आज के टाइम में बहुत सारी डिजिटल वेज भी है, so we are going to see that part later on. अब फर्दर दोस्तों हम देखते हैं कि कैसे हमको हम हमारी किताब बुक पब्लिश कर सकते हैं, और इनिशियली एज अ स्टार्टअप हम फ्री ऑफ कॉस्ट ये कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी भी आपके माइंड में कुछ प्रश्न आ रहे होंगे, वो मैं क्लियर करना चाहूँगा। एक प्रश्न आपको यह आ रहा होगा कि सर अभी तो जमाना वीडियोस का है, यूट्यूब का ज़माना है, राइट, और किताबें तो लोग कम पढ़ा करते हैं, तो क्या किताबों के सेगमेंट में हमको जाना चाहिए? देखिए दोस्तों, आप अपनी वेबसाइट बनाओगे, ठीक है, अपना ईमेल बनाओगे, राइट, तो आपको कहीं ना कहीं रिटर्न कंटेंट की ज़रूरत पड़ेगी, राइट। अब मैं आता हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है कि किताबें जो हैं, राइट, वो कम प्रिफरेबल हो रही है और वीडियो कंटेंट ज़्यादा लोगों को अच्छा लग रहा है। उसका मेन रीज़न यह है दोस्तों कि वीडियो कंटेंट में कॉन्टिन्यूअस इंप्रूवमेंट हुआ है, राइट, वीडियो क्रिएटर के द्वारा। जबकि जो ट्रेडिशनल ऑथर है, जिसको ऑथर भी नहीं कह सकते हम, लेखक, राइट, वो लेखक लोग अपनी ट्रेडिशनल पैटर्न से इंप्रूव नहीं हो पाए। इसे कारण जो राइटिंग मटेरियल का, ट्रेडिशनल राइटिंग मटेरियल का वैल्यू होना चाहिए, वो वैल्यू लोग नहीं कर पा रहे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो, तो यूट्यूब में भी अब आ रहा है शॉर्ट्स, राइट, कि एक मिनट के वीडियो। ये शॉर्ट्स क्यों आया? They have just try to implement the things from the TikTok, right. वैसे ही इंस्टाग्राम में एक इंस्टाग्राम रील्स का कंसेप्ट है। मतलब अभी क्या है कि छोटे छोटे वीडियोस का कंसेप्ट आ रहा है, क्योंकि लंबे वीडियो भी नहीं देखते, राइट। आप देखिए कि यूट्यूब में एक घंटे दो घंटे के वीडियो आ रहे हैं, वो कितने लोग देखते हैं, राइट। और छोटे वीडियोस की व्यूअरशिप कितनी होती है। हालांकि बड़े वीडियोस में कुछ वीडियोस बहुत ही इंटरेस्टिंग है जो आपको अच्छा पूरा कंटेंट दे सकते हैं, लेकिन लोग जो है वो छोटा वीडियो मिनट्स देख के प्रीफर करना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि एक लोगों की नीड है, राइट। इसलिए हम जहां पर जरूरत है वहां पर छोटे कंटेंट, जहां पर जरूरत है वहां पर बड़ा कंटेंट भी डालते हैं। लेकिन दोस्तों हमको समझना पड़ेगा मार्केट की नीड। तो जो ऑथर ने ये चीज को समझ लिया है, ये लोग आज की डेट में भी लाखों करोड़ों रुपया बना रहे हैं, राइट। और जो लोगों ने ये समझा नहीं है वो आउटडेटेड हो रहे हैं। अब इसमें करना क्या है कि ऑथर को 200-500 पेजेस की किताब नहीं बनानी है, राइट। ऐसा कोई नहीं पढ़ना चाहता, राइट। इस इस टाइम पे जो ज्यादातर किताब कौन सी चल रही है, हिट हो रही है, जो 10-20 पेज की हो, 50 पेज की हो या 100 पेज के अंदर हो, ऐसी शॉर्ट रीड, क्विक रीड लोग ज्यादा प्रीफर करते हैं, राइट। आप देखिए दोस्तों कि कंटेंट क्रिएटर के लिए इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, उनका एक रेवेन्यू भी इंपॉर्टेंट है, राइट। जैसे कोई यूट्यूब में फ्री में कंटेंट डाल रहा है तो वो ज्यादातर फ्री में नहीं डाल पाएगा अगर उसको कुछ ना कुछ रेवेन्यू ना मिले। तो यूट्यूब बहुत कम रेवेन्यू देता है, राइट। तो सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है। हालांकि अगर आपकी किताबें हैं तो किताब में से आपको प्रॉफिटेबिलिटी, आरओआई ज्यादा आएगा, राइट। अब क्यों खास करके फॉरेन कंट्रीज में किताबों का इंपॉर्टेंस आज भी ज्यादा है और क्यों ये डिजिटल किताब बढ़ रही है? डिजिटल किताब इसलिए बढ़ रही है दोस्तों क्योंकि ये शॉर्ट रीड है, राइट। आप, आप जो है उसको कम समय में पूरा रीड कर सकते हो। प्लस ये जो किताबें हैं शॉर्ट शॉर्ट, ये बहुत ही मेहनत से बनाई गई है। इट्स नॉट लाइक दैट कि ये इजी से तुरंत ही क्रिएट कर दी, नहीं। जो ऑथर है उन्होंने काफी रिसर्च किया, काफी स्टडी किया, काफी कंटेंट को कलेक्ट किया, उस कंटेंट को इंप्रोवाइज किया और ये आपको कंटेंट दे रहे हैं। यानी कि आपके घंटों घंटों समय आप जो फ्री में रिसर्च करते हो यूट्यूब या गूगल में, वो आपके घंटों घंटों रिसर्च, राइट, का टाइम फ्रेम जो है वो कम कर देता है अगर आप इसकी एक अच्छी किताब पढ़ ले। एग्जाम्पल में के तौर पे एक और मैं आपको बता देता हूं कि जैसे आपको सीखना है कि यूट्यूब में आप अपना वीडियो कैसे प्रमोट कर सकते हो, ठीक है। तो इसके यूट्यूब में काफी फ्री वीडियोस है, लेकिन आप ये फ्री वीडियोस देखोगे उसमें से अच्छा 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 अप्लाई करने में यू आपको बहुत समय लग जाएगा। इससे बेहतर यह है कि यूट्यूब मार्केटिंग की आप बुक अगर खरीद लोगे या कोई पेड कंटेंट ले लोगे, राइट, तो आपको इससे और बेनिफिट होने वाला है, राइट। तो ये चीज क्या है कि it will save your time, paid content will save your time, right. और ये मेजोरिटी ऑफ केस में होता है, मैं हर केस में नहीं कह रहा हूं, लेकिन मेजोरिटी ऑफ केस में ये होता है, क्योंकि काफी मेहनत बाद वो चीज जो है वो पेड बनती है और उसके लोग अच्छे रिव्यूज देना शुरू करते हैं, राइट, जब वो मार्केट से थोड़ा अलग चीज हो, right. So that's all about the thing कि अपना एक छोटा कंटेंट बनाइए, राइट। और अगर आप शास्त्रों की भी बात माने तो शास्त्रों में भी देखिए पहले यही हुआ करता था कि लोग ऋषि मुनियों की वहां पर जाके जो कंटेंट है वो प्राप्त करते थे, राइट। और किताबें बहुत कम रीड्स हुआ करती थी पहले के टाइम में भी, अगर हम शास्त्रों की बात को समझे। लेकिन वेदव्यास जी ने ये वेदों का विभाजन किया, राइट, उसके शॉर्ट वर्जन्स लाए। ये सब क्यों आया? ये ये सब कलयुग के जीवों के लिए आया, राइट, क्योंकि ये कलयुग के जीव जो है ना वो पूरा वेद नहीं पढ़ पाएंगे, इसलिए उनका विभाजन किया, आपको बेस्ट चीज दी, राइट, आपका समय बच सके इस तरीके का पूरा का पूरा सिस्टम दिया गया। सो रीडिंग को बहुत इंप्रूव कर किया गया है। प्लस यूट्यूब में एक लिमिटेशन ये भी है कि आप पूरा वीडियो देखते हो तो कभी कॉल आ जाता है, कभी एड आ जाता है, कभी कभी आपका ध्यान इधर उधर हो जाता है, राइट। जबकि आप किताब जो है, राइट, वो आप अगर बैठते हो पढ़ने के लिए तो उसमें आपका कंसंट्रेशन का एक लेवल ज्यादा होता है as compare to video, right. अगर आप आप इस चीज को समझे तो आपका रिटेंशन यानी कि आपकी दिमाग की जो कैपेसिटी है याद रखने के लिए वो किताबों से ही ज्यादा आती है as compare to video, right. तो ये चीज है। तो ऑब्वियसली राइट ये फॉरेन के लोग तो समझ ही रहे हैं। और ये जो मैं कहूंगा कि ऑथर के लिए क्रांतिकारी जो चीज आई हुई है, जिन्होंने एक लेवल के ऑथर को कहीं ना कहीं एक हाई स्टेज में पहुंचा दिया, उसके लिए हम धन्यवाद करते हैं डिजिटल कंटेंट प्लेटफॉर्म्स का, जैसे अमेज़न और गूगल है, कि उनकी बदौलत लोग कहीं आगे पहुंच पाए। तो दोस्तों आपको इसमें नहीं पढ़ना चाहिए, राइट, कि यूट्यूब वीडियो अच्छा है, राइट, मार्केटिंग के लिए, या एक बुक अच्छा है, दोनों ही अच्छा है, राइट, उनकी अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है, तो दोनों ही करिए, राइट, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा मार्केट प्लेस है, राइट। यहां पर तकरीबन थ्री मिलियन टाइटल्स है किताबों के और 200 बिलियन से ज्यादा लोग विजिट करते हैं पूरे दुनिया भर में से ये वेबसाइट को, उनके किताबों को सर्व करने और परचेस करने के लिए, राइट। ये देखिए दोस्तों, यहां पर जस्ट आप सर्च करिएगा publish book on Amazon, right, और आपको ये पेज मिलेगा, राइट। उसमें फर्दर आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। ये मैं पूरा प्रोसेस दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको करके बताने वाला हूं ताकि आपको पता चले, राइट, कि किस तरीके से हमारा डिजिटल कंटेंट क्रिएट करके हम इसको अच्छे से पब्लिश कर सकते हैं, राइट। और ना सिर्फ इंडिया में, राइट, बल्कि UK, Canada, UK, Germany, France, Italy, Spain, Japan, Brazil और भी कंट्रीज में ऐड हो रहे हैं, राइट। आप तकरीबन 12 से 16 कंट्रीज में दोस्तों डायरेक्ट आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो तो मेरा सेल्स, राइट, क्योंकि आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर यूं ही बात कर रहे हैं या खुद भी बेच रहे हैं। देखिए दोस्तों, मेरी किताबें हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ किताबें मेरी इंडिया और फॉरेन में बिकती है। ये मेरा सेल्स रिपोर्ट भी मैंने आपको बताया, ये मेरी किताबें हैं, ये मेरा अमेजोन का अकाउंट है जहां पर मैं मेरी किताबें पब्लिश करता हूं, सेल भी करता हूं, राइट। तो <clears throat> जो अमेजोन का पैटर्न है वही गूगल का पैटर्न है। तो यहाँ पर क्योंकि Amazon is very famous, right, और फिर गूगल जो है वो धीरे धीरे इसमें भी फेमस हो रहा है, तो उसकी पैटर्न ऑलमोस्ट सिमिलर है पब्लिशिंग की। तो हम एक पूरा अमेजोन में मैं प्रोसेस करके बताता हूँ आपको, ताकि आपको ये हर जगह काम आए, चाहे दूसरे भी डिजिटल प्लेटफॉर्म है, ऑलमोस्ट सिमिलर सा पैटर्न रहेगा, आप अपनी किताबें पब्लिश कर सकते हो। और जैसे दोस्तों मैंने बताया कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तो बिल्कुल फ्री है, राइट, और हमको रॉयल्टीज इनकम मिल रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है, right. Up to 70% of royalties हमको यहाँ पर मिल सकता है, और उनमें 35 और 75% के स्लैब्स है जो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो बेसिक सी इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करनी है, जैसे ऑथर कौन है, राइट, टाइटल का नाम क्या रखना चाहते हो, बेसिक सी बात है, राइट, ज़्यादा डिफिकल्ट इसमें नहीं है। किताब का डिस्क्रिप्शन क्या होगा, राइट। तो जैसे मैंने कंटेंट आपको बनाना सिखाया, इसी तरीके से आप बुक में, अपने वेबसाइट में, अपने ईमेल में और अपने बुक डिस्क्रिप्शन में भी आप कंटेंट अपना क्रिएट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर मेरे कंटेंट ऑलरेडी वर्ड फाइल में क्रिएट करके रखे हैं, राइट। तो मैं इसमें से चूज करके उसको कॉपी करके पेश कर दूंगा। देखिए दोस्तों, चीज़ें हमको रेडी रखनी पड़ती है, <clears throat> राइट। वहां पर आप डिस्क्रिप्शन में टाइप करने जाओगे तो होगा नहीं इतना प्रॉपर। तो हमारे पास यहाँ पर रेडी डिस्क्रिप्शन दोस्तों मैंने रखा है, राइट। तो इसी चीज़ को मैं कॉपी कर लूँगा और फर्दर अपने वेबसाइट में मैं अमेज़न के वेबसाइट में मैं ये पेस्ट कर देता हूँ। ये किताब का डिस्क्रिप्शन हो गया, यानी कि रीड करने से पहले उनको पता चले कि इसकी क्या वैल्यू है, क्या उनको बेनिफिट मिलेगा, राइट। तो जैसे मैंने मेरा किताब यहाँ पर बनाया है जो Bhagavad Gita as it is को समझने में आपको आसानी होगी। आपको पूरी किताब अगर आप समझना चाहते हो भगवद गीता का एडवांस लेवल का, तो अगर ये किताब पढ़ के वो एडवांस लेवल का पढ़ेंगे किताब, इसमें ऑलरेडी एडवांस लेवल की काफ़ी इंफॉर्मेशन दी गई है, तो उनको बेहतरी होगी, आसानी होगी चीज़ें को समझने में, राइट। तो ये मेरा किताब है। अब आ, हमको अमेजॉन सजेस्ट करता है, मतलब बताता है कि कौन से कीवर्ड्स हम वहाँ पर सेट करें। क्योंकि क्या होगा, Amazon में कोई टाइप करेगा या किताब में कोई सर्च करेगा तो हमारा किताब वहाँ पर आए आवेगा। तो तकरीबन हमको सेवन कीवर्ड्स देने पड़ते हैं। अब इसके लिए दोस्तों आप बेस्ट टूल यूज कर सकते हैं गूगल का कीवर्ड प्लानर। कीवर्ड प्लानर बहुत ही इफेक्टिव है और दोस्तों फ्री है, राइट। मैं पहले बहुत ही गूगल एड्स दिया करता था, लेकिन अभी तो दोस्तों भगवान की कृपा से मुझे सेल्स ऑर्गेनिकली आ रहे हैं, राइट। और हमेशा दोस्तों आपका भी ऐसा ही गोल होना चाहिए कि देखिए अभी अभी हमको शुरुआत में एडवर्टीजमेंट देना पड़े, लेकिन इतनी अच्छी क्वालिटी दो, इतनी अच्छी कस्टमर को सर्विस दो, इतना अच्छा कस्टमर को कंटेंट दो कि लोगों को वापस आपको आना पड़े, आपको बार बार मार्केटिंग लॉन्ग टाइम में ना करना पड़े। फिर भी मार्केटिंग आप कर सकते हो, बुरी बात नहीं है, लेकिन जितना अच्छा सर्विस दोगे उतना वर्ड ऑफ माउथ से आपका मार्केटिंग होता रहेगा। तो कीवर्ड प्लानर जो है यहाँ से हमको पता चलेगा कि कौन से कीवर्ड्स एक्चुअल में लोग ज्यादा सर्च करते हैं, राइट। और इसके ऊपर से हम हमारे कीवर्ड जो है वो Amazon में सेट करेंगे, राइट, ताकि क्या है कि जो भी सर्च करेगा तो हमारी किताब वहां पर आएगी और हमको वहां वो एक बार हमारी किताब देखेगा तो ले पाएगा, अगर देखेगा ही नहीं तो कैसे ले पाएगा, राइट। क्योंकि जैसे मैंने कहा थ्री मिलियन से ज्यादा टाइटल्स है, राइट, क्योंकि हर एक बिजनेसमैन अभी ये अपनी किताबें डाल रहा है, खुद का बिजनेस जो इसका है वो किताबें डाल रहा है, राइट। तो नॉन फिक्शन इतना ज्यादा बढ़ रहा है, राइट। तो इसमें भी एक तरीके का हमको लीडिंग एज लेना पड़ेगा और हम ले सकते हैं, राइट। अब ये कीवर्ड प्लानर मैंने ओपन किया, देखिए दोस्तों यहां पर गूगल काफी हमको सजेस्ट करता है। ये बेसिकली कीवर्ड प्लानर का ट्यूटोरियल मैंने आपको ओपन करके बताया है, राइट, कि जैसे यहाँ पर मैंने शूज़ सर्च किया तो कितने लोग अलग अलग प्रकार के शूज़ सर्च करते हैं, कितनी ब्रांड्स का सर्च करते हैं, ब्रांड से टाइप करके सर्च करते हैं, राइट। इसके इसमें सर्च फिल्टर भी है कि स्पेसिफिक ब्रांड को आप हटा के भी चेक कर सकते हो। बहुत सारी फंक्शंस है, आप ट्यूटोरियल यहाँ पर देख सकते हो। अब मैं मेरा कीवर्ड यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ, वो है भगवत गीता, राइट। अब मुझे बताइए कि भगवत गीता और उनके रिलेटेड कीवर्ड्स है, राइट, वो क्या है और उसके कितने सर्च होते हैं, राइट। तो ये जो है मुझे कीवर्ड प्लानर बता देगा। देखिए दोस्तों आ गया। स्पेसिफिकली अगर भगवत गीता राइट की बात करें तो 100 के टू 1 मिलियन सर्च होते हैं मंथली, राइट। और ये देखिए दोस्तों ऊपर लोकेशन इंडिया सेट किया गया है, ये और भी लोकेशन आप करोगे तो और भी आपको रिजल्ट्स अलग-अलग मिलते रहेंगे। तो इसी तरीके से हमको बहुत सारे इनके और भगवद गीता और उनके रिलेटेड कीवर्ड्स मिलेंगे और हमको पता चलेगा कि इसकी वास्तविकता में सर्चेस कितनी होती है।
दोस्तों गूगल कीवर्ड प्लानर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो आपकी किताब अगर अच्छी है, राइट, एक स्पेसिफिक टू टाइटल है, तो Amazon खुद भी आपके लिए मार्केटिंग कर देगा, राइट। आप अगर कुछ सर्च करोगे तो कुछ आपको Amazon के गूगल सर्च में भी Amazon के रिजल्ट आते हैं, राइट। वो क्यों? क्योंकि Amazon भी खुद मार्केटिंग करता है। अगर आपका कंटेंट अच्छा है तो फिर आपका पैसा बच जाएगा, Amazon खुद ही मार्केटिंग आपके लिए करेगा। जैसे मेरी कुछ किताबें हैं उसका Amazon खुद मार्केटिंग करता है, राइट। जैसे Bhagavad Gita made very easy है, मेरा एक्सपोर्ट इंपोर्ट का किताब है, वो Amazon अपने आप गूगल में ऐड चलाता है, मुझे उसका पैसा नहीं देना पड़ता, ठीक है। तो ये Amazon भी गूगल के एल्गोरिदम्स का ये कीवर्ड का पैटर्न जो है वो यूज़ करता है अपने ऐड देने के लिए। तो इसीलिए अपने कीवर्ड्स अगर आप किताब के लिए चूज करते हो या प्रोडक्ट के लिए चूज करते हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसके लिए गूगल कीवर्ड प्लानर का यूज करें। तो देखिए दोस्तों, इसी तरीके से कीवर्ड जो है मैंने सेट कर दिया है। अब दोस्तों कीवर्ड में आप ऐसा मत रखिएगा कि आपका रिलेवेंट कीवर्ड आपको मिलेगा ही मिलेगा, राइट। फॉर एग्जांपल आपका कैक्टस फ्रूट जूस जैसा प्रोडक्ट है तो कैक्टस फ्रूट जूस सर्च नहीं होंगे, लेकिन ऑरेंज जूस सर्च होता होगा, ठीक है। तो ऑरेंज जूस वाले को कैक्टस फ्रूट पिलाना शुरू करो कर दोगे, क्योंकि जो जूस पी रहा है वो अल्टीमेटली कोई दूसरा ट्राई करेगा, ठीक है। तो देखिए फर्दर जो है एज ग्रुप, कौन से एज ग्रुप या कौन से मिनिमम मैक्सिमम स्टैंडर्ड तक आप ये अपना प्रमोट करना चाहते हो, आप आसानी से चूज कर सकते हो अपना relevant. Category is also very very important कि कौन सी कैटेगरी में आपकी बुक का प्रमोशन मतलब कैटेगरी में होगा। तो बहुत सारी कैटेगरी होती है, एजुकेशनल होती है, राइट, फिक्शन होती है, रिलीजियस बेस होती है, कैटेगरी की कैटेगरी होती है। तो आप आराम से इसमें डिटेल से आप स्टडी कर सकते हो और जो भी रिलेवेंट कैटेगरी आपके बिजनेस के अनुसार आपको लगे, बिजनेस की बहुत ही डेप्थनेस है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो इसके अनुसार आप स्पेसिफिकली चूज कर सकते हो। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर अपलोड करना है अपना बुक का कवर, राइट। बुक का कवर आप बहुत सारी जगह से बनवा सकते हैं या खुद भी बना सकते हैं। जैसे कैनवा करके एक बहुत ही फेमस साइट है, वहां पर आप चूज कर सकते हो कि किंडल का कवर ही क्रिएट करना है और आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे और फ्री में आपका किंडल कवर बन जाएगा, राइट। बहुत ही आप हेल्प ले सकते हो फ्रीलांसर्स की, राइट। जैसे फाइवर जैसी वेबसाइट है जो आपको पाँच पाँच डॉलर में आपको बुक कवर बना के देंगे। बहुत सारे दोस्तों ऑप्शन है, जो फोटोशॉप जानते हैं वो बुक बना सकते हैं, कवर बना सकते हैं। और एक किंडल का भी, Amazon का भी एक स्पेसिफिक फ्री वर्जन है जहां पर आप अपने बुक Covers बना सकते हो अच्छी क्वालिटी के, राइट। तो ये जो ऑलरेडी मैंने एक बुक कवर बनवाया है, तो ये जो है ये मैं अपलोड यहाँ पर कर रहा हूँ। और देखिए दोस्तों उसके ऊपर भी एक ऑप्शन है जो है डिजिटल राइट मैनेजमेंट DRM, उसको आप ये स्टिक कर दीजिएगा ताकि इन फ्यूचर शायद कोई ऐसा हो कि आपकी किताब एग्जैक्टली कॉपी करके दूसरे डिजिटल वर्ल्ड में और या Amazon में ही आपका केवल टाइटल ये थोड़ा बहुत चेंज करके पब्लिश करना चाहे तो Amazon नहीं करने देगा, राइट? क्योंकि Amazon का पास भी एक अपना आंतरिक इंटरनल प्लेजरिज्म टूल होता है कि भाई कहीं से कॉपी पेस्ट तो नहीं किया, डिटो टू डिटो, राइट, जो हमने पहले चेक किया था। तो ऐसा अगर कोई आपकी किताब का डिटो कॉपी पेस्ट डायरेक्टली करता है, राइट, तो क्लियरली उनका किताब रिजेक्ट हो जाने वाला है। क्योंकि दोस्तों किताब तुरंत पब्लिश नहीं होता, ये अप्रूवल के लिए जाता है, फिर ये पब्लिश आपका किताब होगा, राइट। अब ओके सॉरी दोस्तों, एक्चुअली मेरा इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था, इसको मैंने वापस कनेक्ट किया। तो देखिए दोस्तों चिंता की बात नहीं है, Amazon आपका कंटेंट सेव ही रखता है, भले पब्लिश नहीं हुआ है, डायरेक्ट कंटिन्यू सेटअप आप कर सकते हो वापस से आपका किंडल अकाउंट में लॉगिन करके, राइट। अब यहाँ पर दोस्तों ऑलरेडी हमने कुछ चीज कंप्लीट कर दी है, कुछ चीज बाकी थी, तो डोंट डोंट वरी, ठीक है। कभी कभी इंटरनेट ब्रेक हो जाता है तो चिंता मत करिए, आप वहीं से कंटिन्यू कर पाएंगे, राइट। तो यहाँ पर दो, देखिए दोस्तों मैंने एक मेरा मैन्युस्क्रिप्ट भी अपलोड किया हुआ है ऊपर, यानी कि बुक का कंटेंट जिसको हम मैन्युस्क्रिप्ट बोलते हैं, वो आप वर्ड फाइल या तो आप EPUB फाइल में अपलोड कर सकते हो। मैं एडवाइस दूंगा कि आप EPUB फाइल में इस चीज को कराइए। आपको Freelancers की वेबसाइट से बहुत सारे EPUB में कन्वर्टर मिल जाएंगे या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका फॉर्मेट बहुत ही अच्छा लगेगा हर डिवाइस पे, ताकि कोई छोटा कंटेंट डिवाइस में भी देखे, बड़े डिवाइस में भी देखे, ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज्ड लगता है, राइट। तो बड़े-बड़े ऑथर्स ये यूज करते हैं दोस्तों, EPUB फाइल अपलोड करते हैं, या वर्ड फाइल भी आप शुरुआत में कर सकते हो। मैंने मेरे इनिशियल जितने भी किताब थे उसमें वर्ड फाइल में भी किया था, उसमें भी अच्छा ही आता है, लेकिन EPUB एक अच्छे लेवल आपको बना देता है। ये दो, ये कि दोस्तों किताब है, और अगर आप इस, इसको जूम भी करते हैं, राइट, आप थोड़ा इसको बड़ा भी करते हैं तो भी आप, आपका जो कंटेंट है वो एक पेज में फिक्स हो जाएगा, राइट। देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ लोग ऐसा भी सोच सकते हैं कि आजकल के ज़माने में कुछ भी सर्च हम गूगल से कर सकते हैं, ठीक है, या हम गूगल से रीड भी कर सकते हैं, तो फिर लोग पेड कंटेंट में क्यों आते हैं? तो दोस्तों एक तो मैंने बताया कि गूगल का फ्री कंटेंट, राइट, आपका बहुत समय ले लेता है एक सही चीज़ को पहुंचने के लिए। It takes a lot of time to do a research to get a pure content from that. लेकिन ये ऑथर लोग जो होते हैं, ना सिर्फ मेरी बात, मैं सारे लोगों की बात कर रहा हूं, मेजोरिटी, राइट, वो एक मेहनत के बाद अपना पेड कंटेंट बनाते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि दुनिया में फ्री सारी चीजें अवेलेबल है, तो पेड कंटेंट के कौन पैसे देगा, राइट। तो वो ऐसा ही कंटेंट बनाते हैं कि जिससे लोगों को वैल्यूएबल अच्छा मिले, उनका समय बच पाए और जो इंफॉर्मेशन चाहते हैं वो उनको तुरंत मिल जाए अच्छी तरीके से। इसलिए बहुत चलता है ओवरसीज में तो दोस्तों बहुत ही चलता है, राइट। मैंने आपको मेरा सेल्स दिखाया था, ऐसे बहुत सारे लोगों को बहुत अच्छे सेल्स मिलते रहते हैं दोस्तों किताबों के। तो अब मैं दोस्तों आपको डिफरेंस बताना चाहूंगा कि नॉर्मल जो आप अपने फोन पे रीड करते हो और ये किंडल या डिजिटल बुक्स आप रीड करते हो तो क्यों लोगों को ज्यादा मजा आ रहा है। अब सबके पास जो किंडल किताबें परचेस कर रहे हैं इंडिया में और फॉरेन में, उनके पास ऐसा जरूरी नहीं है कि उनके पास किंडल डिवाइस हो, right. No doubt Kindle device से रीडिंग एक्सपीरियंस अच्छा है, लेकिन जरूरी नहीं है कि उनके पास किंडल डिवाइस हो। अब अब आप देखिए कि ये एक आपका मोबाइल में एक्सपीरियंस कैसे होता है। हालांकि मैं मैं पीसी से बता रहा हूं, लेकिन मोबाइल में आपका एक्सपीरियंस कैसा होता है कुछ इस तरीके से कि आपको अगर रीड करना है तो आपको एक पेज में ऑर्गेनाइज तरीके से नहीं मिलता। जैसे आप गूगल सर्फ करते हो तो you don't get the things into a single page, right. आपको क्या करना पड़ता है, आपको अपने हैंड मूव करना पड़ता है। देखिए इस तरीके से कुछ होता है, फिर आप जो है इधर से उधर जाओगे, उधर से इधर जाओगे, इधर से उधर जाओगे, ऊपर से नीचे जाओगे, तो आपको रीड करने में मजा ही नहीं आता मोबाइल में, राइट। यानी कि आपका जो सर्फिंग एक्सपीरियंस है, राइट, जो आप वेब ब्राउजर से करते हो वो बहुत ही खराब रहता है, अनऑर्गेनाइज रहता है। जबकि आप ये डिजिटल पेड कंटेंट लेते हो किताबों का तो आपको रीड करने में बहुत मजा आता है, right. It's a very good reading experience. अगर आपने कोई भी ट्राई नहीं किया है तो आप एक बार गूगल बुक्स में कुछ बुक्स आपको फ्री मिल जाएगी, मेरी ही बुक है कुछ फ्री मिल जाएगी, और अमेजॉन में भी आप जाइए, Kindle App डाउनलोड करिए, राइट, और उसमें भी कुछ फ्री किताबें पढ़ने का कोशिश कीजिए या बहुत रीजनेबल रेट पे किताब मिल रही है वो रीड करने का कोशिश कीजिए, आपको रीड करने में बहुत मजा आएगा। सिंगल टच डिक्शनरी भी है, एक बटन दबाओ डिक्शनरी खुल जाएगी, ट्रांसलेट ट्रांसलेट भी होता है, राइट, अलग अलग लैंग्वेज में। तो ये अच्छा दोस्तों चीज है, बहुत ही अमेजिंग ये चीज है। और फॉरेन कंट्री में तो सबके पास सब्सक्रिप्शन पड़े हैं किंडल के। ऑलमोस्ट आप किसी को भी अपने फ्रेंड रिलेटिव को पूछोगे यूएसए में, वो बताएगा हाँ किंडल का सब्सक्रिप्शन अपने फोन में होता ही है, राइट। तो आप समझिए दोस्तों कि कितना पॉपुलर ये चीज है, लेकिन हम यहाँ पर यहाँ तक पहुंच नहीं पाए हैं। लोग पहुंच रहे हैं, दुनिया पहुंच रही है, ये चीज के बारे में हमको पता ही नहीं है, तो ये हम कैसे छोड़ सकते हैं दोस्तों। अब यहां पर रॉयल्टी चूज करने की बात है, दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, राइट। आप स्पेसिफिक कंट्री भी चूज कर सकते हैं, लेकिन ऑल कंट्रीज ही रखिएगा। अब देखिए यहां पर थर्टी फाइव परसेंट और सेवेंटी फाइव परसेंट दो का ऑप्शन है। अब अगर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट रॉयल्टी चाहिए दोस्तों तो मिनिमम बुक की प्राइस आपको INR के रेट से रखना पड़ेगा 99, राइट, और अलग अलग कंट्रीज के मिनिमम पैरामीटर्स है। और अगर आपको 35% की रॉयल्टी चाहिए तो बुक की किताब आप कम भी रख सकते हो, तो इनिशियली फेस में आप 35% से जा सकते हो, राइट, और या फिर आप चाहते हो तो 75% से जाना, तो फिर आपका प्राइस 99 हो, होगा। लेकिन डायरेक्टली दोस्तों 99 पे करके बुक आपका बहुत अच्छा है तो बात अलग है, वरना मैंने बहुत सारे ऐसे किताब देखे हैं जो 5 10 20 रुपए में भी मिलते हैं, 3-4 रुपए में भी मिलते हैं। अब मैं एक दो किताब देख रहा था, एक एक दो दो रुपए के किताब मिल रहे थे, और बहुत सारे किताब फ्री भी अवेलेबल है। हालांकि अमेज़न 49 से नीचे प्राइस नहीं रखने देता इनिशियली, राइट, लेकिन अगर आप इसको 49 से नीचे प्राइस रखना चाहते हो तो ऑप्शन है, इसके लिए आप अमेज़न से संपर्क कर सकते हो।
राइट। और एक आपके लिए आसान रास्ता यह है कि जैसे दूसरे प्लेटफॉर्म्स है जैसे गूगल वगैरह, वहां पर आप सीधा डायरेक्ट फ्री में भी रख सकते हो या दो चार रुपए में भी सेल कर सकते हो। आ, मेरा यहाँ पर आपसे सुझाव रहेगा दोस्तों, कुछ पैसा रखिए, क्योंकि फ्री का वैल्यू नहीं रहता है। मैं मेरे एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, लोगों को मजा नहीं आता, उसके रिव्यूज भी कम आते हैं। पेड कंटेंट में लोगों को बहुत मजा आता है, राइट, उसकी वैल्यू रहती है। और उस पेड कंटेंट के किताब के मेरे रिव्यूज भी अच्छे हैं, सेल्स भी अच्छे हैं और वो किताब आगे बढ़ पाई है एज कंपेयर टू फ्री। मैंने बहुत कोशिश की, मैंने फ्री आ, मेरी जो ओज किताब है मैंने फ्री रखा था, उसमें भगवत गीता भी है, लेकिन वो इतना <clears throat> भगवत गीता की कंपैरिजन में ग्रो नहीं हुआ है, राइट। <clears throat> भगवत गीता का जो मैंने सिंप्लीफाइड वर्जन बनाया था वो ग्रैंड हिट हुआ है, राइट। हालांकि दूसरे भी किताब अच्छे ही चल रहे हैं, लेकिन मेक श्योर कि हैव सम प्राइस। तो जैसे दोस्तों मैंने कहा कि दूसरे प्लेटफॉर्म्स में अगर आप कम प्राइस रख देते हो, जैसे गूगल के प्लेटफॉर्म्स है उसमें आप पांच से दस रुपए या कम रखते हो, तो फिर आप Amazon को मेल करोगे कि देखिए गूगल में मेरा बुक जो है मैं फाइव से टेन में बेच रहा हूं, Amazon में भी ये प्राइस होना चाहिए, तो वो कर, हो जाएगा इजीली, ठीक है। तो आ, कुछ प्लेटफॉर्म्स में आप कम करके Amazon को बताओगे तो वो आपको 49 से कम रेट में भी सेल करने का परमिट दे देंगे। वैसे इनका सिस्टम ऑटोमेटिक जैसा भी है कि आपका दूसरा कहीं कम प्राइस में बिक रहा है तो ऑटोमेटिकली प्राइस मैच ये लोग कर देते हैं। तो ये सिस्टम भी अभी Amazon का आ चुका है, राइट। तो इस तरीके से प्राइस आप अलग अलग कंट्री वाइज सेट कर सकते हो, राइट। आप शुरुआत में मिनिमम प्राइसेस से जाना पसंद करोगे, क्योंकि देखिए दोस्तों इसमें आपका कोई खर्चा नहीं हो रहा है। और इसमें मेन बेनिफिट क्या है दोस्तों कि बुक रीड करने के बाद, राइट, आपकी जो प्रोडक्ट और सर्विसेज है, राइट, वो आप चाहते हो कि वो आपसे ले। So it's just like your visiting card and catalogue, right. तो इसमें बहुत सारे मैंने ऐसे ऑथर देखे हैं कि ये देखिए दोस्तों, ये ऑथर है अनिक सिंगल और इनकी किताब है द सर्कल ऑफ प्रॉफिट। अब यहाँ पर दोस्तों प्राइस देखिए, ये 778 रुपीस में ई बुक मिल रही है, राइट। काफ़ी महंगी ई बुक ये है, राइट। लेकिन दोस्तों ये इनकी वेबसाइट में कोई जाएगा, गूगल सर्च करेगा, तो यहाँ पर आप अपना डिटेल्स दे के ये बुक को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, राइट। तो आपको ये लग रहा होगा कि यार इतनी हाई प्राइस वहां पर रखी है और अपनी वेबसाइट में फ्री में दे रहे हैं, तो ऐसा भी काफ़ी लोग करते हैं। ऐसा एक मेरा स्टूडेंट भी था कि उनके कॉस्मेटिक के प्रोडक्ट्स थे, खुद ही Amazon में इतना ज़्यादा प्राइस रखता और यहाँ पर अपने कस्टमर को अपने वेबसाइट में से लेने का कहता जहाँ पर उन्होंने कम रेट रखे हो, क्योंकि अपना प्रोडक्ट है, अपनी तरीके से प्राइस आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये इनका मेन बिजनेस कैसा है अनिक सिंगल का, ये कोई मोटिवेशनल गुरु नहीं है, इन्होंने काफ़ी तरक्की की है।
और काफ़ी रेप्यूटेड पर्सन है ये। इनका मेनली काम ये है कि आपको कैसे प्रॉफिट आए इंटरनेट से, मतलब आपकी प्रोडक्ट कैसे प्रॉफिटेबल हो पाए, इसके लिए पूरा सेल्स फनल सेट करके देते हैं। जैसे पूरा एक वेबसाइट बिल्डअप हो गया, उसमें कोई कॉन्टैक्ट एंटर करेगा तो आपको कॉन्टैक्ट मिलेगा, फिर उसको कैसे मेल भेजने हैं, राइट, किस तरीके से वो आपके आपके प्रोडक्ट्स की तरफ अट्रैक्ट होगा, आपकी ब्रांड वैल्यू की तरफ अट्रैक्ट होगा। जैसे देखिए यहाँ पर उन्होंने चार्ट बताया, स्टार्ट अपना, फिर अपने वेबसाइट में लोग विजिट करते हैं, वहां पर एक ऑप्ट इन पेज आता है, वहां पर वो अपना डिटेल्स डालते हैं जिससे आप उसको फ्री में कुछ चीज देते हो, राइट, जो अमेज़न और दूसरी वेबसाइट से भी सस्ती मिल रही हो आपकी बुक। और यहाँ पर आप उसको रिस्पॉन्सिव मैसेज भेजते हो, फिर एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट जैसे व्हाट्सएप में आप बनाते हो, इस तरीके से मेल का भी बन जाता है। फिर उसको एक तरीके से मार्केटिंग मेल्स जाते हैं, फिर वो प्रोडक्ट जो है ऐड करता है और इस तरीके से आपका प्रॉफिट बनता है। तो ये पूरा का पूरा एक तरीके से का सर्कल ऑफ प्रॉफिट है, राइट। और ये बड़े-बड़े लोगों के लिए काम करते हैं दोस्तों, राइट, और काफी उनकी बड़ी फीस होती है पूरा का पूरा ये सेटअप करने के लिए। और ऐसे बहुत सारे लोग है इंटरनेट में जो आपको रीजनेबल रेट में भी पूरा सेटअप करके देते हैं। और देखिए दोस्तों, ये मैं ये मुझे डैनलॉक का मेल आया हुआ है, राइट, ये मोटिवेशनल गुरु है और ये एक तरीके का कॉपीराइटर भी है, जो कंटेंट कैसे लिखना है वो भी सिखाते हैं और उनकी बड़ी फीस होती है और ये प्रोडक्ट्स भी काफी अपने वेबसाइट में सेल करते हैं। तो उनका मेल आया हुआ है। अब देखिए कि उन्होंने लिखा है कि टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं उनके पास ओवर वन फिफ्टी कंट्री के। और आप कोर्स फी देखोगे दोस्तों, ये आपको राइटिंग सिखाने के लिए और हाई टिकट क्लोजर यानी कि कैसे आपकी प्रोडक्ट महंगे बेच सकते हो, उसका दो हज़ार डॉलर का प्रोग्राम होता है दोस्तों, पेड टू थाउजेंड डॉलर्स का प्रोग्राम होता है, राइट। और ऐसे इनके पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। और ये जो है मेनली कहाँ से आप आता है, तो ये इनकी किताबें हैं वगैरह से, वहाँ से लोग अट्रैक्ट होते हैं, उनको, उनको काफ़ी ये लोग मेल कलेक्ट करते हैं वहाँ से, और फिर वो एक तरीके से मार्केटिंग मेल वगैरह सारी चीज़ें भेजते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। और ये काफ़ी अमीर बन चुके हैं, राइट, खुद चार्टर प्लेन में घूमते हैं और बड़ी-बड़ी गाड़ी उन्होंने खरीद ली है, राइट। और ये कोरोना के टाइम में, कोविड के टाइम में भी ये सारे लोगों ने बहुत पैसा कमाया जो इंटरनेट को बहुत अच्छी तरीके से यूज करता था मार्केटिंग के लिए, डिजिटल मार्केटिंग के लिए। अब फाइनली दोस्तों हम चर्चा करते हैं प्रमोशन के बारे में, और उसमें हर तरीका का प्रमोशन हम प्रैक्टिकली देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं ऑनलाइन आपको बता रहा हूँ क्योंकि ऑनलाइन टूल से भी आप Kindle Books रीड कर सकते हो। तो ये देखिए मेरा लाइब्रेरी है, बहुत सारे किंडल्स के बुक है। अगर आप सब्सक्रिप्शन दोस्तों ले लेते हो मंथली, छोटा सा सब्सक्रिप्शन इंडिया में फी है तकरीबन अराउंड 129 160 के आसपास है। और इसमें आप अनलिमिटेड किताब जो है KDP कैटेगरीज की वो सारी की सारी रीड कर सकते हैं।
राइट। तो ये ऑलमोस्ट किताब दोस्तों बहुत अच्छी है, मैं किताब को क्रिटिसाइज बिल्कुल नहीं कर रहा हूं, अच्छी किताब है, लेकिन हर कोई किताब के एंड में, मोस्ट ऑफ किताब के एंड में एक तरीके का मार्केटिंग किया गया है कि आगे उसके और प्रोडक्ट्स और सर्विसेज आप लें, राइट। हर एक किताब का एक इस तरीके का एक एजेंडा है, राइट, कि जिससे आप उसके और करीब जाएं और, और आप उससे प्रोडक्ट्स लें। जैसे मैं आपको बताता हूं, जैसे मैंने स्टीफन्स राइट ऑथर के बारे में बात कही थी, तो ये जो है राइट इनकी किताब है किंडल मार्केटिंग की, तो बहुत अच्छी किताब है दोस्तों। किताब is really really very good. ऐसा नहीं है कि मार्केटिंग के लिए किताब बनाई गई हो, ऐसा बिल्कुल नहीं लगता। बहुत अच्छी किताब है, काफी इंफॉर्मेशन कंटेंट, इंफॉर्मेटिव कंटेंट मुझे मिला। लेकिन एंड में उनने कहा कि आप मेरी वेबसाइट में जाइए, आपको और बेनिफिट्स अगर लेना है तो मेरे कोर्सेज है, इसके बारे में और जानकारी मिलेंगी, आप और कनेक्ट रह सकते हो और अच्छे जान सकते हो, राइट। तो यहां पर कोई भी राइट कंक्लूडिंग बात आती है और जब इतनी अच्छी किताब लिखी गई हो, कंटेंट अच्छा हो, तो लोग वहां पर जाएंगे। और ये दोस्तों एक दो डॉलर की बात नहीं है, ये किताब की बात अब नहीं है। अब फर्दर जो आ रहा है उनके कोर्स और उनके प्रोडक्ट्स आ रहा है, राइट, जो 200-200 डॉलर से स्टार्ट हो रहे हैं। अगर दोस्तों डायरेक्टली ये अपने कोर्स केवल लॉन्च करते नहीं होता, लेकिन किताब के फॉर्म में राइट ये उन्होंने एक तरीके का मार्केटिंग किया तो ये उन बहुत चल रहा है और ये बहुत आगे बढ़े, राइट। और उन्होंने भी राइट काफी संपत्ति वगैरह एक्वायर किया, नई नई गाड़ियां ली और बहुत ही अमीर बन, बन गए, राइट। तो ये जो है इनकी फर्दर वेबसाइट है और यहाँ पर आपको उनके कोर्स के डिटेल और उनके बारे में और जानकारी मिल जाएगी, राइट। तो ये आप चेक कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे मैंने डेनलॉक के बारे में जो बात बताई थी, वो बहुत सारी सिर्फ कोर्स नहीं, वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स उनके उनकी वेबसाइट में सेल कर रहे हैं। आप देखिए दोस्तों कि $35, $70 के हैट और बैग्स मिल रहे हैं, राइट। तो प्रोडक्ट्स के लिए भी ये बहुत ही यूजफुल है दोस्तों। अब आपका बड़ा प्रश्न आएगा दोस्तों कि हम ऐसे बंदे कैसे लाए कि जो हमारी हेल्प कर सके। तो यहाँ पर आपको दोस्तों हायर करने की जरूरत नहीं है, आप फ्रीलांसर की हेल्प ले सकते हो और फाइवर बहुत ही यूजफुल वेबसाइट है इनके लिए। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप टाइप करते हो बुक कवर, तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे आईटी Experts मिल जाते हैं जो आपके बुक कवर या फिर आपको और कुछ डिजाइन बैनर बनवाना है तो वो आपको मदद कर सकते हैं छोटे बजट में। मिनिमम दोस्तों फाइव डॉलर से भी आप कर सकते हो, यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। और फाइवर का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है दोस्तों कि अगर आपको सर्विसेज अच्छी नहीं लगती है तो आपको पूरे पैसे आपके अकाउंट में रिफंड आ जाता है। आपको अगर सर्विस अच्छी लगती है तो ही आपका फंड्स आपको देना है, राइट, यानी कि पैसा फाइवर होल्ड में रखता है, अगर अच्छा होता है फिर ही सेलर को पैसा मिलता है। जैसे मार्केटिंग आप कराते हो तो मार्केटिंग में अगर आपको लग रहा है कि इससे आपकी वैल्यू बढ़ी, राइट, अच्छा हुआ तो ही आपके फंड्स जो है वो कटेंगे, राइट। अगर आपको अच्छा सर्विस नहीं लगता है तो आप पूरा रिफंड ले सकते हो। सो अलग अलग डिजिटल मार्केटिंग के एक्सपर्ट है दोस्तों, राइट। और एक तरीके का दोस्तों गारंटी जैसा कह सकते हैं इधर कि आपका वैल्यू फॉर मनी है ये वेबसाइट, क्योंकि आपका पैसा आप आप यहाँ पर तभी ही देना है अगर ये वर्थ है, वरना आपको यहाँ पर ऑप्शन होता है रिजेक्ट का। और अगर आपको उसमें कुछ कमियां लगती है तो उससे बातचीत करके आप चीज़ों को मॉडिफाई भी करवा सकते हैं, राइट। बहुत सारी सर्विसेज यहाँ पर अवेलेबल है दोस्तों जो आपके अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकती है। अगर आप टेक्नोलॉजी आईटी के सेक्टर में थोड़े पीछे हैं, राइट, डिजिटल मार्केटिंग के में थोड़े पीछे हैं, तो इससे आप बहुत हेल्प ले सकते हो। बहुत Experts है दोस्तों जो आपके पीछे लगेंगे बंदे और आपको ज़रूर सक्सेस दिलाने में हेल्प कर सकते हैं। जैसे स्पोक्स पर्सन लिखते हैं दोस्तों, तो बहुत सारे स्पोक्स पर्सन आ जाते हैं जो आपके लिए बोलेंगे, आपके लिए वीडियो बनाएंगे, आपकी प्रोडक्ट का प्रमोशन करेंगे, राइट। तो आप अपना वीडियो कंटेंट भी बना सकते हो, राइट, स्पोक्स पर्सन के लिए, स्पोक्स पर्सन से, और ये आपके लिए मार्केटिंग भी करेंगे, राइट। तो <clears throat> अगर आपके पास अच्छी स्क्रिप्ट नहीं है, आप कुछ लिखवाना चाहते हो तो स्क्रिप्ट राइटर भी आपको एक्सपर्ट मिलेंगे, राइट। तो स्क्रिप्ट राइटर में भी आप देख सकते हो और आपको स्क्रिप्ट ये देंगे, फिर आपको अच्छा लगता है तो आपको अप्रूव करना है, राइट। अगर अच्छा नहीं लगता है आपको स्क्रिप्ट तो उसे आप वापस मॉडिफाई करवा सकते हो, राइट। तो ये बहुत ही दोस्तों वैल्यू फॉर मनी वेबसाइट है, फाइवर बहुत ही रेप्यूटेड वेबसाइट है और दुनिया भर के यहाँ पर आपको Experts मिल जाएंगे जो आपके फील्ड में आपकी प्रोडक्ट के लिए, खास करके मार्केटिंग में और डिजिटल कंटेंट क्रिएशन में, बैनर में वगैरह में बहुत ही यूजफुल ये दोस्तों वेबसाइट है आपके आपके लिए। तो इसे आप चेक जरूर कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों फाइवर वेबसाइट से आप फोटोशॉप Experts भी हायर कर सकते हो। फोटोशॉप Experts की बहुत ही ज़रूरत पड़ती है, खास करके जब भी आपको ब्रांड बनानी है या प्रोडक्ट में ब्रांड आपको चिपकाना है, तो अभी के टाइम पे डायरेक्ट सप्लायर आपको ब्रांडेड प्रोडक्ट नहीं बना के देगा, राइट। तो कुछ आपको फोटोशॉप डिजाइनिंग करना पड़ेगा अपने ब्रांड से, जो बहुत रीजनेबल रेट में आप कर सकते हो। तो ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। एडिट फोटोशॉप एडिटर भी यहाँ से आपको मिल जाते हैं। तो हर तरीके का टेक्नोलॉजी आईटी सेक्टर में जो भी चीज़ आप सोच सकते हो, जो क्रिएटिविटी है, जो दूसरे वेबसाइट में आपको अच्छा लगा, राइट, आपके माइंड में आ रहा, आपको आता नहीं है, तो फाइवर में जरूर आपको दोस्तों अच्छे स्टार्टअप्स एंथुजियास्टिक लोग मिल जाएंगे जो आपको रीजनेबल रेट में वैल्यू फॉर मनी बजट में काम कर देंगे। तो कुछ चीजें दोस्तों मैं आपको बताता हूं। ये देखिए दोस्तों, जब भी Amazon मुझे पेमेंट करता है, राइट, इस तरीके का मुझे नोटिफिकेशन भेजता है कि हमने आपको पेमेंट किया हुआ है। नॉर्मली तो बैंक से ही आता है और कभी-कभी यूके जैसी कंट्री का चेक भी आता है मुझे, राइट, तो वो चेक से कर देते हैं। और ये कॉन्ग्रेचुलेशन आ गया दोस्तों।
बहुत बड़ी बात है दोस्तों, आपकी किताब जो है वो फ्री में पब्लिश हो गई, राइट। तो मैंने सिखा दिया कि किस तरीके से आप ऑथर बन सकते हो और आप बन गए, राइट। हमारी किताब पब्लिश हो गई है, लाइव हो गई अमेजॉन में, राइट। कोई जाके पर खरीद सकता है। तो इस तरीके का दोस्तों आपको मेल आएगा कि राइट आपकी किताब अवेलेबल है। दोस्तों हमने अपनी किताब या हम हमारी प्रोडक्ट लॉन्च कर देते हैं ऑनलाइन, तो इट डजेंट मीन कि उसका सेल स्टार्ट हो जाए। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों प्रमोशन। अब हम करते हैं हमारी किताब का प्रमोशन, राइट, ताकि आपको पता चले कि हम हमारे बुक्स और हमारे प्रोडक्ट्स का कैसे प्रमोशन कर सकते हैं। तो अब फाइवर से ही मैंने गिग का यूज़ किया हुआ है।
If you're unable to understand Bhagavad Gita as it is, then download How to Understand Bhagavad Gita by Kishan Barai from the YouTube description given below.
तो देखा दोस्तों कि कैसा short and sweet message right बनाने का कोशिश किया है ताकि इसको हर एक सोशल मीडिया में as a video platform right हम इसको प्रमोट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों खास करके ध्यान रखने की बात यह है कि हम जिस लोकेशन में प्रमोट कर रहे हैं वहां पर जैसे लैंग्वेज बोलने वाले हैं ऐसे अगर आप हायर कर देते हो तो अच्छा है, राइट, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरा कुछ ओवरसीज लोकेशन में ज़्यादा सेल हो ताकि मुझे वहां से ज़्यादा बेनिफिट मिल पाए, राइट। तो मैं उस तरीके के लोग हायर करता हूं ताकि उनकी लैंग्वेज समझ के लोग जो है बुक्स का सेल्स को ट्रिगर कर पाए। दोस्तों जैसे मुझे फर्स्ट डिलीवरी यहाँ पर मिली है तो मैं इसमें सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मतलब मैं उसमें कुछ कुछ बदलाव चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं उनको कह रहा हूँ कि आप जो है अपना पहले तो कोट चेंज करना पड़ेगा क्योंकि वाइट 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 में कॉन्ट्रास्ट हो रहा है। सो आई नीड कि आप ब्लू कोट जो है वो पहन ले या और कोई डार्क कलर का कोट पहन ले if you have got the white background, ठीक है। और यहाँ पर मेरी किताब का इमेज नहीं था तो मेरी किताब का इमेज भी करिए। और भैया मेरा नाम किशन बारी नहीं किशन बाराई है, राइट, फाइन। सो ये कट और रीटेक करिए, fine. So request for the modification done and looking for the new video again, right, fine. So lights, camera, action.
If you're unable to understand Bhagavad Gita as it is, then download How to Understand Bhagavad Gita by Kishan Barai from the YouTube description given below.
Oh very great great, very good job, good job, right. अभी आपको पांच रुपया जरूर दिया जाएगा, सॉरी पांच डॉलर, राइट। अभी राइट हम हमारी नेक्स्ट किताब की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये दोस्तों किताब है मेरा the glories of holy Quran, right. अभी ये किताब मैंने मेरे जो भी Muslim friend circle, group circle, client base है, मैंने कुछ लोगों को ये किताब भेजा हुआ है और मैं चाहता हूं कि वो रिव्यू करे, राइट, और फिर मैं उसको पब्लिश करने वाला हूं। इनका भी आप प्रोमो एड जरूर देखें।
देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ पर वीडियो ऐड बनाया गया है, लेकिन फिर भी मैं इसमें कुछ चेंजेस चाहूँगा। सो इसमें मैं रिक्वेस्ट फॉर मॉडिफिकेशन कर रहा हूँ, राइट। खास करके मैं इसमें चाहता हूँ कि जो मेरा बुक का वर्जन आया हुआ है, it's not, I just don't want any plain background, right. मैं चाहता हूं कि उसमें जो इस्लामिक रिलीजन के लोग हैं वो वर्शिप करते हो, राइट। इस तरीके का पूरा एक रियल सिनारियो का एक मूवमेंट वाला पिक्चर्स होना चाहिए, राइट। ओवरऑल बाकी music is good, so I need that in correction. So fine, really very good, right, good job, good job, and finally the delivery is accepted. Fine, तो अभी हम नेक्स्ट किताब की हमारी तरफ आगे बढ़ते हैं और वो है दी बाइबल, राइट, फॉर बिगिनर्स। तो ये भी दोस्तों मैंने मेरे बहुत सारे क्रिश्चियन ग्रुप सर्कल के लोग हैं, राइट, मैंने भेजा हुआ है कुछ लोगों को और मैं चाहता हूं कि इसका अच्छा रिव्यू हो और फिर इसका भी मैं प्रमोशन करने वाला हूं। तो इसका भी बहुत अच्छा दोस्तों मैंने एड क्रिएटिव कॉन्सेप्ट चूज किया हुआ है, तो आप देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा इनका एड। <laughs>
Oh, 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 hello everyone. Are you looking for that special gift this holiday season? <gasps> Well, you can download Bible for Beginners by Kishan Barai. You can get it from the YouTube description link given below. It will make a wonderful gift this holiday season. <laughs> Ho, ho, ho.
<laughs> अरे कट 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 शांता, एक मिनट शांता क्लोज जी प्लीज एक मिनट रुक जाइए, राइट। सबसे पहले तो मेरा नाम किशन बाराई है, बारी नहीं है, राइट। सबसे पहले तो ये करेक्ट करिए और इसमें मेरा किताब नहीं है, मेरा प्रोडक्ट नहीं है, राइट। तो मेरा प्रोडक्ट भी इसमें आना चाहिए और म्यूजिक भी लगा दो थोड़ा light, right. So do it again please Shanta ji, let's go for it.
Ho, ho, ho! Are you looking for a great gift this holiday season? Well, download How to Understand the Bible by Kishan Barai from the YouTube description link given below. It will make a wonderful gift this holiday season. Ho, ho, ho!
Oh, that's very great Santa Claus ji, right? बहुत ही बढ़िया आपने वीडियो शूट किया, right? Thank you very much for it and you really did a good job. देखिए दोस्तों, अगर आप हीरो नहीं बन सकते तो आपको डायरेक्टर बनना पड़ेगा, राइट? मजाक नहीं कर रहा हूं, आप अगर हीरो नहीं बन सकते तो आपको डायरेक्टर बनना पड़ेगा। वैसे भी आप कंपनी के डायरेक्टर ही हो, हो कि नहीं हो? प्रमोशन के लिए यह बहुत ही जरूरी है। अब दोस्तों हम आगे और भी प्रमोशन वेज देखते हैं कि किस तरीके का हमारा ब्रोशर और विजिटिंग कार्ड को प्रमोट कर सकते हैं। यहां पर दोस्तों मैं बुक वर्ड यूज नहीं कर रहा हूं क्योंकि अभी भी काफी लोगों के माइंड में ये क्लियर नहीं होगा जब तक ये चीज को समझेंगे नहीं, अप्लाई नहीं करेंगे, राइट। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अब कौन सा वे होगा जिससे हम हमारा ब्रोशर और हमारा विजिटिंग कार्ड प्रमोट कर सकते हैं, राइट। तो एक बुक के फॉर्म में, तो इसमें जहां पर हमने किंडल में पब्लिश किया उसमें ही हमारे पास प्रमोशन के फ्री के टूल्स अवेलेबल है, राइट। वहां से हम काफी अच्छा ट्रिगर कर सकते हैं सेल्स। तो वापस से आते हैं हमारे Amazon अकाउंट में। यहां पर दोस्तों जहां पर आपने बुक पब्लिश किया है वहां पर तीन डॉट साइड में आप क्लिक करोगे तो प्रमोशन एंड एडवर्टीजमेंट का ऑप्शन आएगा, वहां पर आप क्लिक कर सकते हो। यहां पर आपको कुछ ऑप्शन आएंगे जहां पर आप प्रमोट कर सकते हो, कुछ फ्री के ऑप्शन अवेलेबल है जैसे कि किंडल काउंटडाउन डील, राइट। और दूसरा फ्री का प्रमोशन है फ्री बुक प्रमोशन, यानी कि फ्री में Amazon डाउनलोड करने देगा कुछ लिमिटेड टाइम के लिए, राइट। अब यहां पर हम पहले काउंटडाउन डील्स करते हैं। काउंटडाउन डील्स दोस्तों आप जानते होंगे, जैसे कि क्रिसमस आ रहा है, राइट, या <clears throat> कोई भी फेस्टिवल हो तो वो स्पेसिफिक टाइम के लिए आप एक बम्पर डिस्काउंट दे सकते हो। और एक आपको पता होगा क्लॉक आ जाता है कि इतने समय के लिए ही इसमें डिस्काउंट अवेलेबल है, फिर नहीं है, राइट। तो यहां पर आप स्पेसिफिक अपना लोकेशन, हालांकि इसमें डॉट कॉम और डॉट को डॉट यू के ही फिलहाल अवेलेबल है, फिर भी लेकिन इसमें इंडिया में भी चल जाते हैं, राइट। तो ये जो है वहां पर आप डॉट कॉम अगर आप चूज करोगे तो वर्ल्ड वाइड हो जाएगा मेनली <clears throat> आमतौर पे। और यहां पर आप स्पेसिफिक ड्यूरेशन आप सेट कर सकते हो कि इस टाइम के से इस टाइम के टाइम फ्रेम के अंतर्गत, राइट, मेरा बुक का कॉस्ट एक्चुअल में ये है, वो तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा, और इसमें आप कितना डिस्काउंट देना चाहते हो, राइट, 20%, 30%, 40%, 50%, अलग अलग चीज यहाँ पर तरीके के ऑप्शन अवेलेबल होते हैं डिस्काउंट देने के लिए। और कोई जो भी वो बुक देखेगा उसमें उनको पता चलेगा कि डिस्काउंट जोन में Amazon का भी एक स्पेशल डिस्काउंट पे डिस्काउंट जोन होता है, राइट, वहां पर भी बम्पर डिस्काउंट में ये चला जाएगा। तो वहां से आपको ये सेल्स, यहां पर आपको डाउनलोड्स जो है आपकी किताब के वो ज्यादा आपको बढ़ते दिखेंगे, राइट, डिस्काउंट जोन में। तो ये चीज है दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हो, राइट, जो मैंने सेटअप किया।
फर्दर दोस्तों एक और प्रमोशन आप चला सकते हो जिसके कोई चार्ज नहीं है, वो प्रमोशन है अपना free book, right, free book promotion. तो कुछ ड्यूरेशन के लिए कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे लोग, राइट, और रीड कर पाएंगे। बहुत ही अच्छा दोस्तों प्रमोशन है, इससे काफ़ी आपके डाउनलोड्स बढ़ जाते हैं, राइट। और एक आप अपने सोशल मीडिया में फ्रेंड ग्रुप रिलेटिव्स को भी कह सकते हो कि देखिए मेरी किताब पढ़िए और कृपया करके रिव्यूज़ दीजिएगा, जेन्युइन रिव्यूज़ पढ़ के, राइट। तो ज़्यादा रिव्यूज़ लोग देखेंगे तो भी, राइट, लोग इंप्रेस हो जाएंगे कि वाह इस इस किताब में 200, 300, 400 रिव्यूज़ हैं, राइट, और 1 2 3 डॉलर का मिल रहा है, राइट, तो अच्छा कंटेंट है, तो डेफिनेटली दोस्तों लोग बाय करेंगे और इंडिया से भी ज़्यादा फॉरेन के बहुत सारे लोग डाउनलोड करेंगे। ये आपको डेफिनेटली इसका बेनिफिट मिलने वाला है दोस्तों। फिर इसमें एक और कैंपेन है, वो है रन एड कैंपेन। वहां पर आप कुछ Amazon को, ये चार्जेबल होगा, आप प्राइस दे सकते हो, जैसे हम गूगल एड्स चलाना सीखे, राइट, जैसे अलग अलग सोशल मीडिया में एड्स रन की जाती है, तो इसी तरीके से Amazon का भी एड रन कैंपेन है, राइट। वहां पर आप एक सेटअप कर सकते हो अपना कैंपेन, और आप जो भी फेमस किताबें हैं, राइट, वहां पर आप अपना प्रमोशन कर सकते हो। या कोई फेमस प्रोडक्ट है जो Amazon में बहुत चल रहा है और आपको लग रहा है कि ये मेरा कंपटीटर का है, राइट, तो वहां पर नीचे आपका एडवर्टीजमेंट आ जाएगा, क्योंकि अगर आपके प्रोडक्ट्स नए हैं, रिव्यूज नहीं है, राइट, तो Amazon भी उसको थोड़ा पीछे लाएगा। जब इसके थोड़े थोड़े सेल्स बढ़ेंगे तो ऊपर लिस्टिंग आता रहेगा। तो आप शुरुआत से ही टॉप में आना चाहते हो, स्पॉन्सर्ड एड Amazon में देना चाहते हो, तो वो भी आप कर सकते हो, राइट। तो ये भी आपके पास मौका है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं, राइट, कि बहुत सारी ऐसी मेरी किताबें, मैं तो प्रमोशन भी नहीं करता, मैं तो लोगों को हेल्प के लिए लिखता हूँ, तो Amazon अपने आप ही मुझे प्रमोट कर देती है कर देते हैं और उनका कॉन्ग्रेचुलेशन का मेल भी आ जाता है, राइट, कि आपकी बुक जो है हम इस प्रमोशन में डाल रहे हैं, इस प्रमोशन में डाल रहे हैं, सामने से Amazon मेल करता है। क्योंकि आप अगर कंटेंट अच्छा रखोगे तो डेफिनेटली आपको रिकग्निशन मिलने ही वाला है ऑटोमेटिकली। और दोस्तों ये देखिए, अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है। किंडल का अक्टूबर का फंड, राइट, उनका जो KDP का कलेक्ट हुआ है दैट इज 32.9 मिलियन। ये केवल एक महीने का है दोस्तों, केवल एक महीने का है, राइट, और ये बढ़ता ही जा रहा है। तो आप समझ सकते हो कि कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज है दोस्तों आपके लिए, क्योंकि आप जो भी Export Import करते हो, आप सर्च करते हो ना कि कितना ये जा, जा रहा है, कितना मार्केट है। ये देखिए इतना बड़ा मार्केट है इसमें, राइट। और मोर ओवर ये कोई अलग प्रोडक्ट नहीं है, ये आपका एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपके नॉर्मल प्रोडक्ट से आपको कनेक्ट करना है, राइट, और एक अलग प्रोडक्ट भी है। तो फाइनली दोस्तों मैं कहूँगा कि थैंक यू वेरी मच कि आपने इतना समय निकाला पूरा वीडियो देखने के लिए, राइट। और कंक्लूडिंग में इतना आपको कहना चाहूँगा कि आप जो है रीजनल वैल्यूज़ के ऊपर फोकस करिए और मार्केटिंग करिए। इसका रीजनल वैल्यूज़ का मतलब केवल ये नहीं है कि इंडिया का रीजन में ही आप प्रमोट कर रहे हो, ऐसा नहीं है। जैसे अमेजोन ने किया, अमेजोन भी एक तरीके का एक्सपोर्ट ही कर रही है, उनको भी ओवरसीज इनकम आ रही है, right, in in their platform. तो वो क्या कर रहे हैं, वो इंडिया में अगर मार्केटिंग कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं, कह रहे हैं अपनी दुकान, राइट, और यहाँ पर वो हिंदी में मार्केटिंग कर रहे हैं। वैसे ही हम फॉरेन कंट्री में मार्केटिंग करते हैं तो उनकी लैंग्वेज, उनकी वैल्यू समझना इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने पहले एक वीडियो में कहा था कि रशिया में रशियन एड चलेगी, वहां पर वो लैंग्वेज चलेगी, तो इस तरीके से मार्केट ट्रिगर करिए। और लैंग्वेज टू लैंग्वेज इंडिया में भी बहुत सारे हैं, राइट। तो यहाँ पर जैसे गुजरात में गुजराती एड और ज़्यादा ट्रिगर करेगा अगर अच्छे से किया, क्वालिटी दिया, right, as compare to Hindi ad in future, right. तो एक हर एक रीजनल को इंपॉर्टेंस दिया जाए और एक मार्केटिंग किया जाए, राइट, और एक नीश को पकड़िए दोस्तों, राइट। अगर आप कॉमन एड भी बना रहे हो शुरुआत में, then focus on the niche, right, और उसमें आप मार्केटिंग करिए, राइट, तो आपकी वैल्यू, आपकी कंटेंट जो है वो डेफिनेटली इसमें ग्रो करेंगे। सो फाइनली मैं दोस्तों इतना ही कहना चाहूँगा कि सीख के आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप करके ही सीख सकते हो। चाहे मैं जितना भी बता दूं ये नहीं होगा, ये एक्सपीरियंस ही आता है। यहाँ पर मैंने मेरा बरसों का एक्सपीरियंस की बात की है दोस्तों, राइट, तब जाके आ, मुझे फ्रूट्स मिलने शुरू हुए हैं, मिल रहे हैं। तो it's not about a day और two, it's about the whole hard working experience दोस्तों। तो ये ज़रूर आपको इसमें करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। Thank you.